हाँ जी, कैसे हैं आप सभी? स्वागत है आप सभी का चाय और Code में। और कंटिन्यू करते हैं हमारी सीरीज़ चाय और backend. हम javascript के साथ अपनी backend की जर्नी को स्टार्ट कर रहे हैं। काफ़ी बेसिक्स तो हमारा हो चुका है, जस्ट एक जनरल ओवरव्यू फॉर्मेलिटीज़, ताकि आप लोग कंफर्टेबल फील करें कि हाँ backend में जा रहे हैं हम, उस तरफ हमारी जर्नी है, तो वो सब हो चुका है। और मुझे काफ़ी लोगों ने मैसेज करे कि आप लोगों ने काफ़ी मिस करा मुझे, आ, मैंने भी आप लोगों को काफ़ी मिस करा, तो इसलिए फटाफट से आ गए हम। और इस वीडियो का हमारा टारगेट है सिर्फ 500 कमेंट्स। फटाफट से पहले फटाफट से अपने कमेंट्स का टारगेट कंप्लीट कर दीजिए और उसके बाद हम चलते हैं हमारी जर्नी पे। तो जर्नी स्टार्ट करने से पहले आपको कुछ एक्सपीरियंस शेयर करता हूँ, क्योंकि यही तो एक यूनिक चीज़ है कि इतने जो 10-12 सालों का एक्सपीरियंस है वो शेयर करना भी तो ज़रूरी है। तो एक बार क्या हुआ कि एक कॉरपोरेट के लिए मैं कंसल्टिंग का काम कर रहा था, तो वहाँ पे कुछ नए फ्रेशर्स ही हायर हुए थे। एक माइनर प्रोजेक्ट था, ज़्यादा बड़ा भी नहीं था उसको करने के लिए। और जैसे उनको कहा कि एक ही authentication login sign up page वगैरह पूरा बनाना है, तो जो फ्रेशर था उसने सबसे पहले स्टार्ट करा और लॉगिन को कंट्रोलर्स वगैरह लिखने लग गया वहाँ पे कि ईमेल लूँगा, पासवर्ड लूँगा और लॉगिन करा दूँगा ऐसे डेटाबेस में। <laughs> और यही एक छोटा सा रीज़न है जो मैं बोलता हूँ कि फ्रेशर वर्सेस एक्सपीरियंस। फ्रेशर जो होते हैं फटाफट काम करने लग जाते हैं, एक्सपीरियंस उस पर क्वेश्चन करते हैं, क्या होगा, कैसे होगा, क्या हमारा स्कोप है उस काम का, किस लिए वो काम कर रहे हैं हम, क्या हमें करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो जब भी आप backend के प्रोजेक्ट बनाए ना, सबसे पहले ये लॉगिन वगैरह ये सब ज़रूरी नहीं है। सबसे पहला जो क्वेश्चन है जो आपको करना चाहिए वो ये होना चाहिए कि डेटा क्या स्टोर करने वाले हैं, कहाँ पे स्टोर होगा ये भी इंपॉर्टेंट नहीं है। अक्सर लोग इस डिबेट में भी पड़ जाते हैं कि माई सीक्वल में करेंगे कि मोंगो में, कि पोस्टग्रेस में करेंगे कि ग्राफ क्यू, <laughs> ये सब ज़रूरी नहीं है। अभी अभी इस पॉइंट पे जब हम कोई भी प्रोजेक्ट स्टार्ट कर रहे हैं तो सबसे पहली जो ज़रूरी चीज़ है वो ये है कि क्या स्टोर करने वाले हैं, क्योंकि डेटा ही तो स्टोर होगा। तो कौन-कौन से वो डेटा पॉइंट है, यूज़र नेम है क्या, ईमेल है क्या, फोटोज़ है क्या, पासवर्ड है क्या, उसके अलावा डेट ऑफ बर्थ है क्या, और भी कितने फील्ड्स है जो हम स्टोर कर रहे हैं। जब तक आपको इन फील्ड्स पे क्लैरिटी नहीं आएगी क्या-क्या फील्ड्स हम स्टोर कर रहे हैं, क्या-क्या फॉर्मेट है उन फील्ड्स का, तब तक आपको प्रोजेक्ट को आगे नहीं बढ़ाना चाहिए। तो ये जो पूरा वीडियो है ये सिर्फ आपको इसी बात की क्लैरिटी देने के लिए है कि किस तरह से ये फील्ड्स डिफाइन होते हैं और कैसे हमें फील्ड्स को रखना चाहिए। अब इस जो सीरीज़ है हम मर्न की पूरी सीरीज़ यहाँ पे कंटिन्यू कर रहे हैं। जिनको नहीं पता उनके लिए इंट्रोड्यूस कर देते हैं। हाँ, पूरा मर्न का ही प्रोजेक्ट है ये, लेकिन इसका नाम मर्न हो मीन हो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। backend में हमें हमने चूज़ करा कि javascript हम यूज़ करेंगे, डेटाबेस में हम मोंगोडीबी यूज़ करेंगे और ये हमारा एक जनरल है। अब इसी चीज़ को आप आगे जाके और माई सीक्वल में भी चेंज कर सकते हो, उसमें कोई फ़र्क नहीं आएगा, कोई खास अंतर नहीं आएगा। उसके भी ओ आर एम्स वगैरह हैं जो आगे जाके वीडियोस में मैं वो भी कवर करूंगा, चैनल पे वो भी होंगे ही, अगर आप सब्सक्राइब कर देंगे तो ज़रूर कवर करेंगे। पर मुद्दे की बात यह है, सबसे ज़रूरी जो बात है वो यही है कि आपको सबसे पहले ये पता होना चाहिए कि क्या हम स्टोर करने वाले हैं। इस पे डिबेट करिए, क्वेश्चन करिए।
बहुत बार क्वेश्चन करिए कि कैसे ये सब होता है। अब इसको जो डेटा स्टोर करते हैं इसके कुछ प्रोफेशनल टूल्स भी होते हैं जो आपको बड़े कॉर्पोरेट्स में यूज़ होते हैं, कुछ बेसिक टूल्स भी हैं और कुछ डायरेक्टली भी काम होता है, वो भी मैं आपको बताता हूँ। तो सारे कॉर्पोरेट के अंदर कैसे काम होता है, कैसे कुछ पेड टूल्स हैं, हम पेड टूल्स यूज़ नहीं करेंगे बट फिर भी आपको इंट्रोडक्शन देना ज़रूरी है तो कि आप भी जब प्रोफेशनली काम करें तो आपको पता हो, आप ऐसा नहीं फील करें कि यार ये क्या सब नया आ गया एकदम से, क्योंकि आप चाय और Code के सब्सक्राइबर हैं तो आपको पूरा प्रोफेशनली सब कुछ पता होना चाहिए। ठीक है, तो हम छोटी-छोटी बातों को और आगे लेके थोड़ा सा डिटेल डिस्क्रिप्शन में देते हैं और मैं आपको एक पूरा प्रोजेक्ट का वॉक थ्रू बताता हूँ कि जब एक प्रोजेक्ट बनना स्टार्ट होता है, एक backend पूरा बनता है, तो किस तरह से हम क्या अप्रोच लेते हैं उसकी, क्योंकि अप्रोच पता होना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। तो ये जो काम है ना, हम यहाँ पे जो चूज़ कर रहे हैं वहाँ पे एक, आ, एक टूल यूज़ कर रहे हैं। आ, मैं आपके साथ में स्क्रीन शेयर करता हूँ जो कि है mongoose. ये mongoose हम यूज़ करने वाले हैं, लेफ्ट एंड राइट पूरा का पूरा mongoose ही यूज़ होगा। लेकिन सबसे ज़्यादा ज़रूरी क्या है कि अगर आप mongoose यूज़ करते हो तो सबसे पहले लोग इस चीज़ में पड़ जाते हैं कि देखिए mongoose हम यूँ यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं और इस mongoose के अंदर हमको डेटाबेस ऐसे कनेक्ट कर रहा है। अरे डेटाबेस की बात ही नहीं है, डेटाबेस कनेक्शन तो बहुत दूर की चीज़ है, उसको हम बाद में देखेंगे जब हम प्रोफेशनली एक प्रोडक्ट बनाएंगे आगे वाले वीडियो में, तब हम बात करेंगे। अभी बात यह है कि डेटा कैसे स्टोर करूं और क्या डेटा स्टोर करूं, ठीक है। तो कुछ मैं आपको टूल्स बताता हूं कैसे कैसे काम में लेते हैं, तो आप भी चाहें तो गूगल पे सर्च कर सकते हैं इनको। एक जो सबसे फेमस टूल है आजकल जो कि सबसे ज़्यादा यूज़ हो रहा है वो है मून मॉडलर। मून मॉडलर आप देख सकते हैं डेटा मॉडलिंग के लिए यूज़ होता है। अब डेटा मॉडलिंग क्या होता है? डेटा मॉडलिंग का सिंपल सा मतलब है डेटा का पूरा स्ट्रक्चर डिफाइन करना। यूज़र है तो उसके कौन-कौन से फील्ड ले रहे हैं हम। सपोज करिए आप हॉस्पिटल मैनेजमेंट सिस्टम बना रहे हैं तो आपके पास एक पेशेंट होगा तो पेशेंट के क्या-क्या फील्ड आप लेना चाहते हैं, डॉक्टर होगा तो डॉक्टर के कौन-कौन से फील्ड लेना चाहते हैं, हॉस्पिटल होगा हॉस्पिटल के कौन-कौन से फील्ड आप लेना चाहते हैं, पेशेंट जो आया है उसकी मेडिकल हिस्ट्री भी आप स्टोर करना चाहेंगे तो मेडिकल हिस्ट्री के क्या-क्या फील्ड्स होंगे, उसके बाद ये फील्ड आपस में कैसे कनेक्टेड होंगे, इन्हीं सब के ऊपर सबसे ज़्यादा चर्चा होती है। इनफैक्ट मैं आपको बता दूं, backend डेवलपर कभी भी ज़्यादा बड़ी कंपनियों में स्पेशली अकेला backend डेवलपर नहीं होता है। ये डेटा मॉडलिंग के लिए डेटाबेस स्पेशलिस्ट अलग से होते हैं जो कि इस बात में स्पेशलिटी रखते हैं कि किस तरह से डेटा अरेंज होगा, ऑर्गेनाइज्ड होगा हमारे डेटाबेस में। इस पे बहस बाद में होती है कि माई सीक्वल होगा कि मोंगो होगा, लेकिन सबसे पहले क्या-क्या डेटा रखा जाएगा उस पर। तो वहाँ पे जो एक प्रोफेशनली टूल आजकल ऑलमोस्ट सारी कंपनियों ने इसका सब्सक्रिप्शन ले रखा है। एक्सपेंसिव है, ये बात मैं कहूँगा एक्सपेंसिव है, आपको कॉर्पोरेट ही ज़्यादातर इनका एक्सेस देता है। नाइन्टी नाइन डॉलर भी है, वन फिफ्टी वन भी है, तो ज़्यादातर सबके अंदर आपको मिलता है। मैं आपको ऑल्टरनेट भी बताऊंगा इसके किस तरह से है। एज सच कोई खास ऑल्टरनेटिव नहीं है। इस टूल का बस फ़ायदा यही होता है कि इसमें आपको Code इस तरह के आप फील्ड्स बनाते हो और उसके बाद आपको Code ऑटोमेटिकली जनरेट हो जाता है mongoose का, क्योंकि इसका कंपैटिबिलिटी बहुत अच्छा है mongoose के साथ। तो easily draw diagram for MongoDB and mongoose, और वो सिंपली उसका स्क्रिप्ट भी आपको दे देता है कि ये लो आपका source Code, क्योंकि source Code में इतना कुछ होता नहीं है, अभी हम लिखेंगे इतना कुछ होता नहीं है, तो ये जनरेट करके दे देता है। तो एक काम तो यहाँ से होता है।
अच्छा, दूसरा क्या होता है, ये जो आप ऊपर टॉप पे डायग्राम देख रहे हो, जब आप प्रोफेशनली Code लिखोगे तो इस तरह के डायग्राम्स आपको दिखाए जाएंगे और आपसे मांगे भी जाएंगे अगर आप backend डेवलपर हो कि हमें एटलीस्ट डेटाबेस का डायग्राम तो दो कि हम किस तरह से डेटा स्टोर कर रहे हैं, क्या-क्या हमारे पास रिलेशन, एंटिटीज़ क्या-क्या हैं, तो उस सब के लिए। तो एक टूल जो आजकल मैं यूज़ कर रहा हूँ वो है काफ़ी फेमस है, इरेजर डॉट आई ओ। आप भी चाहें तो अकाउंट बना सकते हैं, और भी बहुत सारे हैं, बट इरेजर पे मुझे अच्छा ये लगता है कि यहाँ पे एक data modelling के लिए टूल है। Uh, मेरे को uh, उनके फाउंडर ने uh, थोड़ा खुश होके फ्री में सारा सब्सक्रिप्शन दे दिया था, बट फ्री वर्जन भी इसका काफ़ी अच्छा है। तो देखिए, जैसे कि हम जाते हैं यहाँ पे, एक आपको दिखेगा यूज़र डेटा मॉडल का एग्जाम्पल आपको दिखेगा। मैं यहाँ पे एक नई फाइल यहाँ पे क्रिएट कर लेता हूँ, react JS इसमें कुछ खास है नहीं। तो हम यहाँ पे देखेंगे किस तरह से वो फाइल्स वगैरह जनरेट होती है। तो हम आ जाते हैं एकदम क्लीन स्क्रीन पे और यहाँ पे आ जाते हैं। अब क्या करना है आपको, सिंपली ये जो प्लस बटन है यहाँ पे आपको डायग्राम एज ए Code दिखेगा और इस डायग्राम एज ए Code के अंदर आपको दिखेगा सिंपली यहाँ पे कि आप एंटिटी रिलेशंस को आप देख सकते हो यहाँ पे। तो एंटिटी रिलेशन पे जैसे ही क्लिक करोगे तो आपको एक ही डायग्राम टाइप से यहाँ पे दिख जाएगा। ये है हमारा डायग्राम, ये तो बना बनाया है, लेकिन ये डायग्राम बना कैसे उसके लिए आपको यहाँ पे राइट में source Code भी मिल जाता है। अगर इनकेस आपका गायब हो गया तो बॉटम में आपको दिखेगा एक ओपन एडिटर, यहाँ से ओपन करके ये डायग्राम्स के आपको रिलेशंस और पूरा डायग्राम मॉडल कैसा है वो दिख जाता है। अब प्रॉब्लम यह है कि मून मॉडलर जो है वो एग्जैक्टली आपको mongoose जैसा काम करता है, तो आपको कुछ नया सिंटैक्स नहीं सीखना पड़ता है। इरेजर थोड़ा सा अलग चलता है, तो यहाँ पे सिंटैक्स थोड़ा सा अलग आ जाता है। जैसे आप देख रहे हैं यहाँ पे कि यहाँ पे यूज़र्स हैं, यूज़र्स के अंदर फिर ये आइकन कौन सा दिखाना है, उसके अंदर कौन कौन से फील्ड है, तो उस हिसाब से प्रॉपर्टीज़ हैं। बॉटम में यहाँ पे क्या रिलेशन है, तो रिलेशन अलग से डिफाइन करना पड़ता है। तो ये थोड़ा सा कई लोगों को अलग मिलता है, महसूस होता है, लेकिन आप भी अपना बना सकते हैं इस हिसाब से, डायग्राम्स वगैरह इसमें चेंज कर सकते हैं, एज सच कोई फील्ड नहीं होते हैं। बट जब आप प्रोफेशनली काम करेंगे तो आपको इस तरह के डायग्राम्स, इस तरह के फील्ड्स आपको बनाने पड़ेंगे। अगर आप प्रोफेशनल किसी अच्छी कंपनी में हैं या फिर अफोर्ड कर सकते हैं तो आप प्लीज़ अपनी कंपनी से बोलिएगा कि मून मॉडलर का एक्सेस दे दे, या इसी तरह का कोई और टूल कंपनियां जो यूज़ करते हैं, बहुत सारे हैं बाय the way, बहुत सारे हैं, तो उनका एक्सेस दीजिए तो कि प्रोफेशनली काम हो पाए, क्योंकि ये हाथ से बना के ऐसे तो काम होगा नहीं। अच्छा, ये तो हो गया बेसिक हमारा कि इस तरह के डायग्राम्स वगैरह आते हैं, लेकिन सर हमारे पास तो इनका भी एक्सेस नहीं है तो क्या करें? तो सबसे बेस्ट काम है पेन और पेपर उठाओ और सबसे पहले एक स्क्रीन बनाने की कोशिश करो। स्क्रीन कैसी है इससे फ़र्क नहीं पड़ता है, एक हम एग्जाम्पल भी करते हैं यहाँ पे अभी, लेकिन क्या-क्या फील्ड्स हमें लेने हैं उसका एक्सरसाइज करना बहुत ज़रूरी है। तो देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, अगर हमारे पास इन सभी का एक्सेस नहीं है तो हम कैसे काम करते हैं। तो सिंपल सा क्या करो कि यहाँ पे हम बनाते हैं एक सिंपल सा फील्ड। ये लीजिए हमारा ये है। अब सबसे पहले लॉगिन स्क्रीन बनाऊँ कि रजिस्टर? हमेशा ध्यान रखिए सबसे पहले उस स्क्रीन की चिंता करिए कि डेटा सेव कैसे होगा। देखिए लॉगिन जो होता है ना वो डेटा का वैलिडेशन है कि आपने जो डेटा दिया क्या वो डेटाबेस के डेटा से सेम है कि नहीं। लॉगिन में यही तो होता है कि आपने मुझे ईमेल दिया, आपने जो पासवर्ड दिया, क्या मैंने भी डेटाबेस में स्टोर कर रखा है, सेम है कि नहीं है। वैलिडेशन है वो, उसका बाद में चिंता करेंगे। अभी जो चिंता होती है सबसे पहले वो होती है कि क्या-क्या फील्ड डेटाबेस में स्टोर कराने हैं। इसलिए हम सबसे पहले जो काम करते हैं यूजुअली वो करते हैं हमारे रजिस्टर फॉर्म पे।
ठीक है, ये हमारा रजिस्टर। तो आप एक कॉपी और पेन लीजिए और उस पर इस तरह का रजिस्ट्रेशन फॉर्म फील्ड बनाने की कोशिश करिए। अब सबसे पहली चीज़ हम बनाएंगे कि मुझे क्या-क्या यूज़र से स्टोर कराना है। तो सपोज़ करिए मुझे यूज़र नेम स्टोर कराना है, मुझे उसका ईमेल करवाना है, मुझे उसका पासवर्ड करवाना है। आ, मुझे लगता है इतने फील्ड काफ़ी है। तो मैं इस तरह से बनाऊंगा एक फील्ड और उसके बाद एक सबमिट बटन यहाँ पे बना दूंगा कि ठीक है जी, ये रहा अपना सबमिट बटन या फिर एक रजिस्टर बटन, जो भी आपको रखना है। तो ये मेरा पेज बन गया। अब एक्चुअली मैं ये मैं आपसे इसलिए बनवा रहा हूँ पहले क्योंकि इसमें एक भी फील्ड और होगा और आपका पूरा का पूरा स्ट्रक्चर चेंज हो जाएगा, आपका पूरा का पूरा लॉजिक चेंज हो जाएगा। कैसे बताता हूँ। ये रजिस्टर यहाँ पे कोई फ़र्क नहीं है, ये कहीं पे भी हो, लेकिन जैसे ही इसके अंदर एक और फील्ड आता है यहाँ पे जो कि है फोटो, बस सब कुछ चेंज हो गया। अब कैसे स्टोर करोगे, कैसे उसका लॉजिक लिखोगे, वो सब कुछ बदल जाएगा। हाँ जी, इसीलिए सबसे पहले कहता हूँ कि सबसे पहले ये ध्यान में रखो कि यूज़र से क्या-क्या इन्फॉर्मेशन लेके डेटा में स्टोर करने वाले हो और उसी के बेसिस पे सारा काम करो। अब ये तो सिर्फ आपको लग रहा है कि फ़ोटो एक नया फील्ड ऐड हो गया इसलिए चेंज हो गया। नहीं नहीं, ऐसा नहीं है। अगर आपने यूज़र नेम, ईमेल, पासवर्ड लिया है और यहाँ पे अगर आपने सिर्फ एक, अ, डी ओ बी भी और ले लिया उससे कि डेट ऑफ बर्थ भी चाहिए, तो भी काफ़ी कुछ चेंज आ जाते हैं। तो इसलिए सबसे पहले चिंता कीजिए कि आपके पास कौन सा फील्ड है, कितने फील्ड्स हैं और उन क्या-क्या आप डेटा लेने वाले हो यूज़र से। सबसे पहली चिंता इसी बात की कीजिए, क्योंकि इसके बाद जो आपका दूसरा आप सोच रहे हो कि मेरे को, आ, यहाँ पे जैसे सपोज करिए एक लॉगिन फी फील्ड है मेरे पास, तो हम यहाँ पे एक लॉगिन भी ले लेते हैं। लॉगिन अगर आप गौर से सोचो तो एक्चुअली में लॉगिन कुछ नई एंट्रीज नहीं लेता है कभी भी। लॉगिन आपसे एग्जिस्टिंग एंट्रीज के बारे में ही पूछता है और उनको वैलिडेट करता है। जैसे कि आपने सपोज करो ईमेल बेस्ड लॉगिन करा है तो आप ईमेल और पासवर्ड ले रहे हो, तो कोई नई एंट्रीज थोड़ी ना आई है। ये सारा जितना मटेरियल है वो ऑलरेडी डेटाबेस में स्टोर है हमारे पास में। तो इसलिए जब भी आपको इस तरह का कोई भी प्रोजेक्ट बनाना हो, पहले पेन और पेंसिल उठाओ और सबसे पहले चिंता करो डेटा पॉइंट्स की। कौन-कौन से डेटा पॉइंट्स लिए जाएंगे, किस तरह से स्टोर किए जाएंगे, कैसे रखा जाएगा, क्या उसका सारा काम होगा। ठीक है, छोटी सी एक्सरसाइज और करते हैं इसके साथ में, फिर Code पे भी आएंगे हम। आ, Code एक्सरसाइज करनी तो ज़रूरी है ही, प्रैक्टिकल तो करना ज़रूरी है। अब सपोज करिए एक यूज़र से आपने उसका नाम, ईमेल, पासवर्ड जो भी था वो आप सबने ले लिया। अब सपोज करिए आप कुछ गूगल कीप टाइप बनाने का कोशिश कर रहे हैं या फिर एक ट्रेलो बनाने की कोशिश कर रहे हैं, तो कैसे कैसे फील्ड्स होंगे, क्या क्या होंगे। सपोज करिए आप एक टू डू ही बनाना चाह रहे हैं, लेकिन इस बार टू डू को हम थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स बना रहे हैं कि टू डू क्या होगा मेरा, कुछ इस तरह से होगा। सपोज करिए कि ये मेरा स्क्रीन होगा, ऑब्वियस सी बात है, इसके अंदर हमारे पास छोटे छोटे टू डूज होंगे। ठीक है, ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया, और यहाँ पे इस तरह के टू डूज हैं। इससे फ़र्क नहीं पड़ता है, कभी भी ध्यान रखिएगा कि आपने फ़ोटो यहाँ पे सेंटर में रखा है या यहाँ पे रखा है या यहाँ पे रखा है। ये फील्ड्स हैं भी, डेटा फील्ड्स हैं, हमको यूआई नहीं बना रहे हैं, हम सिर्फ ये बना रहे हैं कि इतने इतने पॉइंट्स होंगे, कैसे जमाना अरेंज करना है वो सब फ्रंट एंड में वगैरह बाद में देखेंगे। तो हमारे ये हो गए आपके टू डूज। अब इससे बात क्या है कि ये है हमारे मेजर टू डूज, यानी कि ये सिर्फ है टाइटल। जैसे सपोज करिए ये है आपका आ, कि मैं यूट्यूब के लिए जो भी काम कर रहा हूँ वो मैं इस टू डूज के अंदर रखूँगा, तो ये हो गया यूट्यूब का। और यहाँ पे ये हो गया मेरा जॉब का, कि जॉब रिलेटेड जो भी काम होगा वो मैं इस टू डूज के अंदर रखूँगा।
और यहाँ पे मेरे सपोज करिए जिम रिलेटेड है, जो भी जिम रिलेटेड काम है वो मैं यहाँ पे रख रहा हूँ। तो यहाँ से देखने से मुझे पता लग गया कि ठीक है, ये टू डूज के अंदर कोई कंटेंट नहीं है, ये सिर्फ हेडलाइनर्स हैं कि एक बॉक्स है जहाँ पे टू डूज रखे जाएंगे। फर्दर इसके अंदर कैसे होगा, तो इसके अंदर कुछ इस तरह से हम रखेंगे कि सपोज करिए ये जो यूट्यूब वाला है, तो यहाँ पे यूट्यूब के अंदर फर्दर आपके टू डूज आएंगे। तो एक बॉक्स बना लेते हैं यहाँ पे हम। तो ये लीजिए बॉक्स आ गया। अब इसके अंदर क्या-क्या कंटेंट रखना चाहोगे, सपोज करिए इसके अंदर फर्दर मैं अपना टू डू का कंटेंट रखना चाहूँगा। उस कंटेंट के अंदर मार्क भी होगा, मार्क्ड एज डन, तो ये भी फील्ड रखना चाहूँगा। इसके अलावा कब इस टू डू को मैंने क्रिएट करा, तो मैं क्रिएशन डेट भी रखना चाहूँगा, क्रिएशन डेट। और सपोज करिए मैं कलर्स वगैरह रखना चाह रहा हूँ तो कलर्स भी रख सकता हूँ। तो एटलीस्ट आपको एक आइडिया लगने लगेगा कि अच्छा मेरा डेटा मॉडल इस तरह से होगा। अभी आप शायद सोच रहे हैं कि इतना नहीं है, लेकिन देखिए आपने क्या-क्या डिफाइन कर लिया कि ये तो कंटेंट फील्ड हो गए हमारे सब टू डू के, लेकिन जो मेन टू डू है उसके भी तो फील्ड डिफाइन है कि उसके अंदर भी तो एक कंटेंट है, तो एक फील्ड वहाँ पे भी आ गया है। तो इसके अंदर हम क्या करते हैं, अब इसको बना लेते हैं एज इट इज़ कि हम एक इस टू डू के अंदर किस तरह का क्या-क्या कंटेंट रख रहे हैं। तो यहाँ पे आके हम रख लेते हैं कि सपोज करिए इस टू डू के अंदर हमें क्या चाहिए, कंटेंट चाहिए, लेकिन क्योंकि ये आउटर टू डू है तो इतनी कोई मुझे खास ज़रूरत नहीं है इसके अंदर कि मार्क एज डन वगैरह, क्योंकि वहाँ तो हम कर ही नहीं रहे, उसके अंदर जाके फिर हमें सब टू डूज दिखेंगे। देखा, तो जिस तरह से भी आप प्रोजेक्ट बनाए पहले आपके माइंड में पिक्चर क्लियर होनी चाहिए कि मैं क्या बनाने जा रहा हूँ और कैसे वो रिलेट होगा सबके अंदर। अब आपने कंटेंट रखा, आप सपोज करिए आप इसको कलरफुल कार्ड बनाना चाहते थे, तो हो सकता है आप हर एक जो मेजर टू डू है उसका कलर भी आप स्टोर रखना चाह रहे हैं ताकि कार्ड का कलर भी डिफाइन हो वहाँ पे। तो कंटेंट डिफाइन हो गया और कलर डिफाइन हो गया। अब हो सकता है आप इसको कंटेंट नहीं बोलना चाहें, आप इसको टाइटल बोलना चाहें कि मुझे टाइटल ज़्यादा बेटर लगता है यहाँ पे फील, तो आप उसको टाइटल बोलिए। अब किसने वो बनाया है ये भी अगर आप रखना चाहते हैं तो ऑब्वियस सी बात है आप इसको लिंक भी कर सकते हैं कि हमारा ये यूज़र तो बनाया हुआ ही है ऑलरेडी, मैं ये भी फील्ड की स्टोरेज रखना चाहता हूँ कि ये किसने बनाया, तो मैं इसको रखूँगा क्रिएटेड बाय, और क्रिएटेड बाय के अंदर मैं यहाँ पे अपने खुद के पहचान के लिए मैं रख लेता हूँ कि यूज़र रखूँगा मैं इसके अंदर कि किस यूज़र ने बनाया, ठीक है। अब हर एक आप सोचिए थोड़ा सा और अगर आप डेप्थ में इसके जाएंगे तो आपको समझ में आने लगेगा कि एक सेकेंड इसको हम कर लेते हैं एंटर, कि एक्चुअली में हर एक जो आपने मेजर बनाया है इसके अंदर लिस्ट होगी, ये एक ही टू डू थोड़ी ना होगा, मल्टीपल टू डू होंगे। तो यहाँ पे सिर्फ इतने से काम तो नहीं चलेगा, यहाँ पे आके आपको एक और फील्ड भी रखना पड़ेगा कि मेरे पास सब टू डूज होंगे। आप समझ में आ रहा है, थोड़ा सा क्लिक हो रहा है आपको कि सब टू डूज होंगे। सब टू डूज क्या होंगे, एक एरे होगा, ऑब्वियस सी बात है। इस एरे के अंदर क्या होगा, ऑब्जेक्ट होगा, क्योंकि देखिए यहाँ पे तीन प्रॉपर्टीज है, तो बेस्ट क्या रहेगा कि ऑब्जेक्ट रख लेते हैं। तो ये लीजिए एक ऑब्जेक्ट, ये आपका दूसरा ऑब्जेक्ट, ये आपका तीसरा ऑब्जेक्ट। तो एटलीस्ट मेरे को एक ओवरव्यू हो गया, एक ब्रॉडर आइडिया हो गया कि किस तरह से चीज़ें होगी और किस तरह से रखी जाएगी।
तो हालांकि मैं मानता हूँ कि हंड्रेड परसेंट हमें क्लियरिटी नहीं आई है, बट एक थोड़ा सा प्रोजेक्ट को हमें क्राफ्ट करना आ गया है कि ओके यूज़र तो मैं ऐसे बना लूँगा, ऐसे मेरा यूज़र रजिस्टर हो जाएगा, और इसके बाद फिर मैं एक, अ, major to do sub to dos का कलेक्शन बनाना चाहता हूँ कि ये मेरी, अ, मेजर टू डूज़ होगा, उसके अंदर सब टू डूज़ होंगे हमारे। तो हमने क्या करा, एक यूट्यूब बना लिया, जॉब बना लिया, जिम बना लिया, एक रफ हमने पेपर पे बना लिया। उसके बाद हमने पहले देखा कि अरे पहले हम बनाते हैं कि इसके अंदर क्या-क्या होगा। तो यूट्यूब के अंदर मल्टीपल लिस्ट होगी कि यूट्यूब का first video, second video, third video इस बारे में बनाऊँ। तो हर एक वीडियो को कंटेंट बोल दिया मैंने। उसके बाद मैंने बोल दिया यहाँ पे मार्क एज डन, और उसके बाद बोल दिया क्रिएशन डेट भी मैं स्टोर करना चाहता हूँ। इसके बाद मैंने फिर वापस आके देखा कि ये जो मेजर मैं बना रहा हूँ टू डू, इसके बारे में तो मुझे कुछ रखना पड़ेगा कि इसका स्ट्रक्चर कैसा होगा, इसके अंदर क्या-क्या डेटा मैं स्टोर करूँगा। तो मैंने देखा कि इसका टाइटल भी रख लेते हैं, कलर भी रख लेते हैं ताकि वो कार्ड का कलर भी अपने पास स्टोर हो जाए, या फिर रैंडमली जनरेट कर लेंगे, इच्छुक है आपके हिसाब से रखना चाहे तो रखिए। और उसके बाद मैंने कहा कि ये क्रिएटेड बाय और ये सब टू डूज़, ये भी हम रखेंगे। सब टू डूज़ क्यों? क्योंकि हर एक मेन टू डू के अंदर कई टू डूज़ होंगे, तो एरे के अंदर एक ऑब्जेक्ट रख लेते हैं। आप चाहें तो ऑब्जेक्ट के अंदर ऑब्जेक्ट भी रख सकते थे, ये आपके ऊपर है कि आप कैसे डेटा ऑर्गेनाइज और स्ट्रक्चर करना चाहते हैं। तो आई थिंक अब आपको काफ़ी क्लैरिटी आई होगी कि किस तरह से डेटा को मॉडल किया जाता है। और अभी तक आप ये देखिए कि हमने ये कहीं पे भी डिसाइड नहीं करा है कि ये माई सीक्वल है कि मोंगो है क्या है। नहीं नहीं, ये सब बात होती ही नहीं है अभी। ये सिर्फ ये होता है कि मेरी एप्लीकेशन दिखेगी कैसे, स्ट्रक्चर कैसे होगी। यही एक backend इंजीनियर का सबसे मेजर रोल होता है कि क्या डेटा स्टोर करना है, फिर उसको रिट्रीव कैसे करेंगे, उसको वैलिडेट कैसे करेंगे, ये सब बाद की चीज़ें होती है और ये सब बाद में ही देखा जाता है। चलिए अब चलते हैं हम हमारे कि ये सब एक्चुअली में अचीव करने के लिए हमें हेल्प कैसे लगेगी। अब देखिए हेल्पर आपके पास काफ़ी हैं। आपने हेल्पर के लिए सुना होगा प्रिज्मा। प्रिज्मा भी इसी तरह का एक हेल्पर है जो आपको ये सारा डेटा स्टोर करने में हेल्प करता है। इसी तरह का एक और हेल्पर है आपके पास जिसका नाम है mongoose. हेल्पर है और कुछ भी नहीं है। क्या करता है? एलिगेंट मोंगोडीबी ऑब्जेक्ट मॉडलिंग। ये जो हमने पूरा काम किया है इसको ही ऑब्जेक्ट मॉडलिंग या डेटा मॉडलिंग बोलते हैं। मॉडल तो बनाना पड़ेगा ना एक, तो वही हमने करा। और ये mongoose क्या करता है, ये इसी तरह के ऑब्जेक्ट या फिर डेटा मॉडलिंग में हमारी हेल्प करता है। तो mongoose को हम देखेंगे। अब अभी आपको ना ये सब नहीं देखना है कि कैसे डेटाबेस कनेक्ट होता है, क्या होता है, नहीं नहीं, ये सब हमें जानने की जरूरत नहीं। इनफैक्ट mongoose का डेटाबेस पढ़ने का एक स्टाइल होता है। अगर आप इसको लाइन बाय लाइन पढ़ने लगोगे या जिस तरह से डॉक्यूमेंटेशन दिया गया इस तरह से पढ़ने लगोगे तो नहीं समझ पाओगे, ये तो गारंटी है। अगर आप सोचो कि मैं यहाँ पे आके डिफाइनिंग और स्कीमा, क्रिएटिंग ए मॉडल ये सब पढ़ लूँ, आपको कुछ नहीं समझ में आने वाला है। mongoose डेटाबेस बहुत अच्छा डॉक्यूमेंटेशन लिखा हुआ है, लेकिन इसको पढ़ने का एक तरीका है, एक स्ट्रक्चर है। अगर यहाँ पे आप आके सोचो कि मैं अच्छा डेटा टाइप्स पढ़ लेता हूँ, तो मैं पढ़ लेता हूँ यहाँ पे कि अच्छा mongoose के अंदर मैं string, number, date, buffer, boolean, mixed ये सब रख सकता हूँ, <laughs> आपको नहीं समझ में आएगा, कुछ भी नहीं समझ में आएगा कैसे इनको रखा जाता है। अच्छा, अगर आप मॉडल देखोगे कि मॉडल किस तरह से बनता है, तो इन्होंने तो एक लाइन में बता दिया कि मॉडल्स ऐसे बनता है कि ब्लॉग है, ये ब्लॉग है, ये ब्लॉग स्कीमा है, <laughs> नहीं समझ में आएगा। लेकिन एक बार जब आप ये ट्यूटोरियल देखोगे उसके बाद आपको काफ़ी चीज़ें समझ में आने लगेगी, अच्छा इस तरह से हमारा काम होता है। तो चलिए आपको ये भी बताते हैं। अब ये जो प्रोजेक्ट है ना, इस प्रोजेक्ट के अंदर स्पेशली इस वाले के अंदर मैं क्या कर रहा हूँ कि एक और सर्विस यूज़ कर रहा हूँ, एक और टूल यूज़ कर रहा हूँ, क्योंकि अभी मैं गिटहब रिपॉजिटरी इस वीडियो के अंदर क्रिएट नहीं करूँगा, मैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर क्रिएट करूँगा। ये रिपॉजिटरी क्या होगी, काफ़ी बड़ी होने वाली है, इसके अंदर बहुत सारा Code जाने वाला है, इसलिए अभी मैं बेसिक बेसिक चीज़ों की कोई रिपॉजिटरी नहीं बना रहा हूँ, बट मैं आपको Code फाइल सारी दूंगा। तो अब हम क्या करते हैं, यहाँ से स्टार्ट होता है हमारे इस वीडियो का फेज़ टू। तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में एक बार डाल दीजिएगा कि इस टाइम स्टैम्प से हमारा फेज़ टू स्टार्ट हो रहा है। फेज़ टू क्या है, फेज़ टू में हम हमारे से Code लिखेंगे। अभी थ्योरी हमारी कंप्लीट हो गई कि अच्छा ठीक है, थोड़ा थोड़ा आइडिया लग गया, पूरा नहीं लगा, थोड़ा थोड़ा आइडिया लग गया कि अच्छा एक डायग्राम बनाना है जहाँ पे लिखना है क्या क्या फील्ड रखने हैं। ये भी हमने बात नहीं करी अभी कि वो फील्ड स्ट्रिंग होगा, डेट होगा, वो सब बाद में बात करेंगे। अभी सिर्फ हम देख रहे हैं कि मेरे को बेसिक बेसिक आइडिया हो गया है। अब चलेंगे हम प्रैक्टिकल की तरफ। अब प्रैक्टिकल कैसे करेंगे वो भी देखिए, थोड़ा सा हम डिफरेंट करेंगे यहाँ पे। अब प्रैक्टिकल किस तरह से करेंगे, देखिए आपके पास बहुत सारे ऑप्शन है प्रैक्टिकल करने के लिए। मैं आपको बताता हूँ आजकल क्या है, वैसे तो आप चाहे तो गिट पे या फिर आप अपने लोकल में भी प्रोग्राम बना के सब कर सकते हैं, लेकिन आजकल बहुत सारे ऑप्शंस हैं। जैसे एक ऑप्शन है आपके पास Code सैंडबॉक्स। ये क्या करता है, आपको सारा का सारा नोड वगैरह जो एनवायरनमेंट चाहिए ये आपको ऑनलाइन ही दे देता है, तो आप Code सैंडबॉक्स यूज़ कर सकते हो। इसी तरह के आपको एक और ऑप्शन मिलेगा जो हमने javascript की सीरीज़ में भी थोड़ा सा यूज़ करा था। गिटहब का भी एक एक्चुअली में सेम ऐसा आता है, गिटहब Code स्पेसेस। तो ये रहा गिटहब का Code स्पेसेस, तो यहाँ पे भी आप काम कर सकते हो, इसको भी हम यूज़ कर सकते हैं। तो ये सारे क्या करते हैं, आपको लोकल कुछ नहीं इंस्टॉल करना है, सब कुछ आपके क्लाउड में, ब्राउजर में, वहीं पे सारा काम हो जाता है। तो इसको भी हम यूज़ करेंगे आगे जाके, अभी नहीं करेंगे। और इसी तरह की एक और सर्विस है जो आपको काफ़ी जगह दिखेगी, वो है जिसका नाम है स्टैक ब्लिट्स। काफ़ी पॉपुलर सर्विस है। इसके अंदर क्या है, बड़ा ही सिंपल सा काम है स्टैक ब्लिट्स के अंदर। आ, मैं एक्चुअली मैं स्टैक ब्लिट्स को पहले इनकॉग्निटो में आपको खोल के दिखाता हूँ कि क्या चीज़ है। Uh, कुछ भी नहीं है, क्लिक Code डन <laughs> मतलब सिंपल सा है कि आपको कोई भी एनवायरनमेंट चाहिए वो आपको इजीली यहाँ पे मिल जाता है। नोड जेएस का एनवायरनमेंट चाहिए, javascript, तो इंस्टॉलेशन का थोड़ा सा पंगा हट जाता है। इस वीडियो के लिए स्पेशली हमें एक ऐसा टूल चाहिए था जहाँ पे हम डायरेक्टली डिस्कस कर पाएँ, क्योंकि हम प्रोफेशनली अभी नहीं लिख रहे हैं, वो हम नेक्स्ट वीडियो से लिखेंगे। तो इसलिए मैंने स्टैक ब्लिट्स को चूज़ करा। तो अकाउंट बना लेना, उसके बाद आप चाहो तो रेपलेट वगैरह भी यूज़ कर सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है, सेम ही काम है। यहाँ पे मुझे ईजिली इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में आपको दे दूंगा, चिंता मत कीजिए, सारा Code आपको मिल जाएगा। तो मैं क्या करूँगा, सिंपली न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करता हूँ। यहाँ पे आपको popular front end, back end, full stack सब मिल जाता है। backend मुझे दे दो और express का दे दो, या बेसिक अगर मुझे नोड जेएस दे दोगे तो भी मेरा तो काम हो जाएगा। बट चलिए ठीक है, express ले लेते हैं, ये कह रहे हैं तो। तो express का हमने यहाँ पे एक स्टार्टर पैकेज ले लिया है, आ, एक ही मिनट में सारा जनरेट कर देगा।
ओके, तो एक मिनट रुकते हैं ताकि ये सारा जितना जनरेशन, अब मुझे ये इसलिए पसंद है क्योंकि यहाँ पे एक दो चीज़ मुझे अच्छी लगती है। आ, ये सर्वर क्या कर रहा है इससे मुझे कोई मतलब नहीं है, इनफैक्ट यहाँ पे हम देखेंगे भी नहीं, तो इसको एकदम साइड में कर दीजिए। अब मुझे क्या करना है, आ, मुझे जाना है सबसे पहले सेटिंग्स के अंदर, वर्क स्पेस सेटिंग्स के अंदर, और यहाँ पे कुछ चेंजेस करने हैं। आपको वो चेंजेस करने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे आपको दिखेगा ये एडिटर फॉन्ट साइज़, ये मुझे चेंज करना है, वरना आप लोगों को कुछ नहीं दिखेगा। तो एक्चुअली में मैं यहाँ पे इसको ट्वेंटी फोर कर देते हैं, ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी सिक्स, हाँ अभी तो दिख रहा है आराम से। ट्वेंटी एट कर दें, ट्वेंटी एट कर देते हैं। तो ये हमारे पास ट्वेंटी एट है और इसको मैं कर देता हूँ सेव। अब क्या है कि एक्चुअली में Code आपको ईजिली दिख जाएगा, इसलिए बस ये सेटिंग्स तो मुझे इसीलिए पसंद है। अब हम आ गए यहाँ पे फाइल्स के अंदर। अब हम क्या करेंगे, सिर्फ यहाँ पे नई फाइल्स क्रिएट करेंगे और कैसे वो सारा काम होता है वो सब देखेंगे। अब सबसे पहली जो चीज़ मुझे चाहिए यहाँ पे, वो चाहिए एक नया टर्मिनल। अब इस टर्मिनल के अंदर मैं क्या करूँगा, अब ये टर्मिनल क्या है, ज़्यादा जूम नहीं होता है, कोशिश करूँगा मैं, हाँ थोड़ा जूम तो हो गया। तो मैं यहाँ पे मुझे एक ही पैकेज चाहिए सिर्फ जिस पे मैं प्रैक्टिस करूँगा, वो है N P M install mongoose. ध्यान से देखिएगा, mongoose है, मैंगोज नहीं है, <laughs> mongoose है, प्लीज़ mongoose ही बोलिएगा। सिर्फ ये काम करना है मुझे, mongoose इंस्टॉल करना है। अब जैसे आप mongoose इंस्टॉल करेंगे तो सीधा अपन डायरेक्ट mongoose पे, जो हमारा फोकस है ना, उस पर हम काम कर सकते हैं, वरना क्या होता है एन पी एम इनिट करना पड़ता, फिर इंस्टॉल ये वो पचास चीज़ें, इसलिए मैंने सर्विस डायरेक्टली यूज़ कर ली है यहाँ पे। ठीक है जी, mongoose आ गया। अब हमें ना रन करना है ना कुछ काम करना है, हमें इनमें से किसी चीज़ की भी ज़रूरत नहीं है। हाँ जी, किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। ओके, तो अब हम क्या करते हैं, सीधा सा आप आ जाइए, एक नया यहाँ पे एक फोल्डर बनाइए और हम करेंगे सिर्फ और सिर्फ प्रैक्टिस इस वीडियो के अंदर। तो इसका नाम रख देते हैं हम मॉडल्स, और अलग-अलग मॉडल्स की प्रैक्टिस करेंगे। अलग-अलग मॉडल्स की प्रैक्टिस क्यों करेंगे, क्योंकि यही वो मॉडल्स है जो आगे जाके आपको आपका असाइनमेंट भी देंगे। ठीक है, तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, इस मॉडल के अंदर आते हैं और इस मॉडल के अंदर एक नया फोल्डर बनाते हैं फिर से, और इसका नाम रखते हैं टू डूज, क्योंकि हम सबसे पहले प्रैक्टिस करेंगे टू डूज की। अब टू डूज मुझे एक एप्लीकेशन बनानी है backend. अभी मेरी चिंता ये नहीं कि मैं उसके अंदर डेटा कैसे डालूंगा, वो कंट्रोलर का काम है, वो आगे जाके हम करेंगे। अभी मेरी चिंता सिर्फ इतनी सी है कि टू डू के अंदर जितना भी डेटा होगा वो डेटा मैं कैसे स्टोर करूंगा। तो सबसे पहले क्या करते हैं, इसके अंदर कुछ फाइल्स बनाते हैं जो फाइल्स डिफाइन करेगी हमारा कैरेक्टर्स। जैसे मूवीज़ में कैरेक्टर्स होते हैं ना कि ये हीरो है, ये हीरोइन है, ये विलन है, ये विलन के चाचा हैं, ये भतीजे हैं, ये जो भी है, तो सबका एक स्ट्रक्चर होता है। तो उसी तरह से हमारे पास भी डेटाबेस के अंदर कैरेक्टर्स होते हैं। तो ये सबसे पहला जो कैरेक्टर मैं बनाना चाहूँगा, एक बनाना चाहूँगा यूज़र। अब आप चाहें तो directly user dot J S भी बना सकते हैं, बट आपको कई बार ये प्रोफेशनल जितने भी Code लिखते हैं लोग, वो यहाँ पे क्या करते हैं, user dot models dot J S.
है अभी भी ये javascript ही फाइल, लेकिन आपने क्योंकि उसके एंड में डॉट मॉडल्स लगा दिया तो इससे बस ये हो गया कि हाँ ये मॉडल डिनोट करती है फाइल। तो इसका एज सच कोई सिग्निफिकेंस नहीं है, फाइल स्ट्रक्चर में या फाइल की रीडेबिलिटी में कोई चेंज नहीं करती, ये अभी भी कोर javascript फाइल ही है, लेकिन एक लिखने का एक स्टैंडर्ड प्रैक्टिस है जो इंडस्ट्री में यूज़ होता है। जितने भी आप बड़ी कॉर्पोरेट में काम करेंगे तो इसी तरह से लिखा जाता है। अब ऐसे ही कंट्रोलर कोई लिख रहा है तो user dot controller dot J S. Again हर कंपनी का अलग एक लिखने का स्टाइल है, एक स्ट्रक्चर है, आपको कंपनी में जाके ही पता लगेगा। अभी हम यही वाला स्टैंडर्ड स्ट्रक्चर फॉलो कर लेते हैं। काफ़ी बड़ी कंपनियों में यही यूज़ होता है, user dot models dot J S. ये सिर्फ नाम रखने का स्टैंडर्ड प्रैक्टिस है, क्योंकि आप चैनल पे आए हो तो स्टैंडर्ड प्रैक्टिस भी बतानी है, वरना आप नहीं चाहो तो यूज़र डॉट जे एस लिख दो तो भी क्या ही है। ओके, तो ये हो गया हमारा user dot model dot J S. ये तो हो गया कि टू डू के लिए हमारा यूज़र डिफाइन होगा। अब हम क्या करेंगे, इसके अंदर एक और नया हमारा कैरेक्टर जो इंट्रोड्यूस करेंगे वो होगा हमारा टू डू. यही तो मेन है, इसी के लिए तो बना रहे हैं सब। To do dot models dot J S. अब ये मॉडल डॉट जे एस रखना है, मॉडल्स डॉट जे एस, ये आपके ऊपर है। एक ही स्ट्रक्चर फॉलो करिएगा, एक ही पैटर्न फॉलो करिएगा। Code के अंदर सबसे इंपॉर्टेंट है आप कंसिस्टेंसी रखें। अगर आप मॉडल बोल रहे हैं वो गलत नहीं है, अगर आप मॉडल्स बोल रहे हैं वो भी गलत नहीं है। एक जगह मॉडल एक जगह मॉडल्स बोल रहे हैं वो इनकंसिस्टेंट होता है, वो गलत है। मतलब गलत तो नहीं है, अच्छी प्रैक्टिस नहीं है, <laughs> ठीक है। और एक और फाइल हम बनाते हैं यहाँ पे जिसका नाम रखते हैं हम यहाँ पे sub underscore to do dot models dot J S. तो हमारी जो कहानी है टू डूज का, अगर हम कभी भी प्रोजेक्ट बनाएंगे, हम अभी नहीं बनाने वाले, तो हम किस तरह से उसका डेटा लोड करेंगे, कैसे स्ट्रक्चर करेंगे। तो सबसे पहले तो mongoose का आपको बेसिक पता होना चाहिए कि mongoose अगर हम बात कर रहे हैं तो mongoose मॉडल बनाता कैसे, एक्सपोर्ट कैसे करता है उसको, ठीक है। वो सिर्फ तीन लाइन का काम है, तो वो आपको बताते हैं। सबसे पहले क्या करो, इंपोर्ट कर लो mongoose को। कहाँ से इंपोर्ट करोगे? हम इंपोर्ट करेंगे mongoose से, ठीक है जी। एक काम तो हो गया, ठीक है, चलिए इतना काम तो हो गया। दूसरा स्टेप टू क्या होता है, mongoose जो है आपको हेल्प करता है स्कीमा बनाने के लिए। तो कैसे बनाते हैं स्कीमा? न्यू कीवर्ड से ही बनाते हैं हमेशा। और सिंपल सा आप क्या करो, mongoose mongoose, और इसके अंदर एक मेथड आपको मिलता है जो कि बोलता है स्कीमा। स्कीमा क्या है? एक मेथड है जो कि लेता है एक ऑब्जेक्ट, बस। अब ये तो बन गया मेरा स्कीमा, इसको स्टोर करा लेते हैं एक वेरिएबल के अंदर। तो इसको बोल देते हैं कॉन्स्ट यूजर स्कीमा। आपका जो मन करे वो बोल दीजिए इसको, कोई ऐसी दिक्कत वाली बात नहीं, वेरिएबल ही तो है। तो ये बन गया हमारा स्कीमा। अब इस स्कीमा को सबसे इंपॉर्टेंट है एक्सपोर्ट किया जाता है। जब तक एक्सपोर्ट नहीं होगा तब तक ये स्कीमा नहीं बनाएगा। अच्छा, स्कीमा बनाएगा कहाँ पे? मोंगोडीबी के अंदर। पर सर हमने मोंगोडीबी तो कनेक्ट ही नहीं किया। हाँ जी, नहीं किया, करेंगे भी नहीं इस, इस वीडियो के अंदर, क्योंकि अभी प्रैक्टिस डेटाबेस कनेक्शन की नहीं हो रही है। अभी जो प्रैक्टिस हो रही है वो सिर्फ डेटा मॉडलिंग की प्रैक्टिस हम कर रहे हैं कि किस तरह से डेटा मॉडल, क्योंकि इस वीडियो में थोड़ा सा लंबा होगा वीडियो, बट मैं आपसे तीन चार मॉडल प्रैक्टिस करवाऊंगा।
और एक बार आपने तीन चार मॉडल प्रैक्टिस कर लिए, उसके बाद आप बड़े इजीली हो जाएंगे कंफर्टेबल कि हाँ हाँ अब हमें आता है। तो स्टेप टू भी हो गया, तीन ही लाइन का काम मैंने बताया था, फर्स्ट, सेकंड, अब थर्ड लाइन क्या है, आपको एक्सपोर्ट करना है। क्या एक्सपोर्ट करना है? एक कॉन्स्ट एक्सपोर्ट करना है यूज़र। पर सर लाइन नंबर थ्री में भी तो एक कॉन्स्ट बना हुआ है, सीधा उसी को एक्सपोर्ट कर देते हैं। नहीं नहीं नहीं, ये स्कीमा है, ये mongoose का स्कीमा है, तो इसको एक्सपोर्ट करने का एक तरीका होता है, वो भी बताता हूँ। तो हमेशा इसी तरह से फॉर्मेट करेंगे हम, const export const user, user का यू मैंने कैपिटल रखा है, गौर से देखिए। और क्या करा है मैंने, वापस से mongoose यूज़ करता हूँ, उप्स, mongoose, और उसके बाद बोला mongoose प्लीज़ एक मॉडल बना दो, क्योंकि ये डेटा मॉडल ही तो है। ये मॉडल क्या है, एक मेथड है। ये मेथड दो पैरामीटर लेता है कि क्या मॉडल बनाऊं और किसके बेस्ड पे बनाऊं। तो ये दो क्वेश्चन हमेशा बोलता है, क्या मॉडल बनाऊं और किसके बेसिस पे बनाऊं। तो मॉडल जो आप बनाना चाहते हो उसको मैं नाम देता हूं, स्ट्रिंग में नाम देते हैं उसका, वो देता हूं मैं इसको यूज़र, ठीक है। और किसके बेसिस पे बनाऊं, तो लाइन नंबर थ्री में मैंने बेसिस डिफाइन कर रखा है, ये यूज़र स्कीमा, हाँ जी, तो उसके बेसिस पे एक नया मॉडल बनाओ। तो यहाँ पे हम अभी और थोड़ा Code लिखेंगे, बट ये तीन लाइन का Code आप हमेशा एग्जैक्टली सेम लिखोगे। सबसे पहले mongoose इंपोर्ट कराओगे, उसके बाद आप एक user schema, to do schema, sub to do schema, hospital schema, कोई ना कोई स्कीमा बनाओगे डेटा स्ट्रक्चर का, वो स्कीमा बनेगा। न्यू कीवर्ड हमेशा यूज़ करना, javascript में मैंने बहुत डिटेल में समझाया था ये न्यू स्कीमा। उसके बाद mongoose डॉट स्कीमा से हम स्कीमा बनाते हैं, और उसके बाद क्या करते हैं, कुछ नहीं, एक्सपोर्ट कॉन्स्ट यूज़र। ये एक्सपोर्ट कॉन्स्ट यूज़र इसलिए करते हैं क्योंकि ये जो स्कीमा आप बनाते हो ये आप आगे जाके कई और फाइल्स में भी यूज़ करते हो। तो हर बार हम स्कीमा ऐसा नहीं है कि हम मोंगो डीबी से ही लेके आते हैं, हम स्कीमा इन्हीं फाइल्स से ही लेके आते हैं, इसलिए हम स्पेशली उसको यूज़र को हम यूज़ करते हैं यहाँ पे बार बार। mongoose से मॉडल बनाते हैं और ये मॉडल जब फाइनली कनेक्ट हो जाएगा डेटाबेस से तो ये फाइल्स ऑटोमेटिकली सबसे पहले रन हो जाती है और आपके मोंगो डीबी में एक स्ट्रक्चर तैयार हो जाता है कि ये ये मेरी हेडलाइन फील्ड्स हैं, जैसे एक्सेल में हो जाता है, और इनके अंदर अब डेटा आना शुरू होगा। अब मैंने यहाँ पे बोला है मैं इस मॉडल को नाम देना चाहता हूँ यूज़र। ये यूज़र्स जो बेस्ड होगा स्कीमा वो यूज़र स्कीमा पे बेस्ड होगा। अच्छा, एक और इंपॉर्टेंट चीज़ बताता हूँ आपको। यहाँ पे मैंने इस यूज़र का नाम आपको हमेशा इसी तरह से दिखेगा यूज़र, या फिर कोई टू डू का बना रहा है तो टू डू इस तरह से। लेकिन जैसे ये डेटाबेस में नाम जाता है ना mongoose के अंदर, मैं आपको दिखाऊंगा अभी कनेक्ट करके मोंगो डीबी में, तो ये यूज़र क्या हो जाता है, यूज़र और एस। ये मोंगो डीबी का एक्चुअली में स्टैंडर्डाइज्ड प्रैक्टिस है, वर्किंग है इनर, कि जब भी आपको इस तरह का मॉडल दोगे तो मॉडल कन्वर्ट हो जाता है प्लूरल में और हर कोई लोअर केस में हो जाता है। इंटरव्यूज में पूछा जाता है ये कि मैंने ये नाम दिया है यहाँ पे तो डेटाबेस में किस तरह से दिखाई देगा। अब जिन्होंने एक्चुअली में काम किया है, कुछ प्रोजेक्ट बनाया, उनको तो पता है, जो प्रोजेक्ट इधर उधर से गिटहब से या किसी से खरीद के लाया उनको थोड़ी ना पता है ये सब चीज़ें। <laughs> तो हमेशा आप जैसे टू डूज़ है, आपने कहा वहाँ पे डबल कोट के अंदर स्ट्रिंग के अंदर अगर मान लीजिए आपने टू डू इस तरह से लिख दिया, तो डेटाबेस में जब वो स्टोर होगा मोंगो मोंगो डीबी में तो वो क्या हो जाएगा, सिंपल टू डू और एस। अब कई लोग इसमें कहते हैं टू डू एस होना चाहिए, टू डू वो सब अलग है, वो स्टैंडर्ड प्रैक्टिस फॉलो करता है, बस प्लूरल कर देता है उसको, अब वो डिपेंड करता है, ज़्यादातर सबके पीछे एस लगा देता है तो प्लूरल हो जाता है, <laughs> तो वो सब अलग बात है।
ठीक है, तो ये हो गया हमारा काम। ठीक है जी, अब क्या करते हैं हम, अब हम सीखेंगे कि डॉक्यूमेंटेशन। आपको बताया था मैंने mongoose का डॉक्यूमेंटेशन था, उसमें काफ़ी चीज़ें थी। तो आप देखोगे स्कीमा टाइप है, कनेक्शन है या मॉडल्स भी एक है आपको। तो कैसे मॉडल बनाओ, क्या करो, ये सब। तो यहाँ पे इसने यही सब लिख रखा है कि कैसे काम होता है। अब मॉडल तो बन गया यूज़र का, लेकिन एक बात बताइए, कहाँ गए हम, हाँ ये रहे, कि एक बात बताइए, डेटा तो कुछ गया ही नहीं, ये तो आपने स्ट्रक्चर बताया mongoose का, डेटा भी तो चाहिए। हाँ, अब डेटा कैसे रखा जाता है, ये जो स्कीमा है ना, इसके अंदर हमने एक ऑब्जेक्ट रखा है, इस ऑब्जेक्ट के अंदर डेटाज रखते हैं हम। तो इसको एक नई लाइन में शिफ्ट कर लेते हैं ताकि ईजी रहे थोड़ा सा पढ़ने के लिए। और यहाँ पे हम आ जाते हैं, तो इसको हम कर देते हैं ओके। तो अब यहाँ पे आप डेटा के अपने फील्ड्स लिखिए। क्या फील्ड है मेरे? फील्ड है मेरा, पहला फील्ड मैं लेना चाहता हूँ यूज़र नेम। अब यूज़र नेम आपको जो डॉक्यूमेंटेशन में दिखेगा ना, वो कुछ इस तरह से दिखेगा, और ये गलत नहीं है, एग्जैक्टली सही है कि यूज़र नेम मेरा स्ट्रिंग होगा। तो अगर आप डॉक्यूमेंटेशन पढ़ोगे तो आपको इस तरह का दिखेगा। जैसे देखिए यहाँ पे, यहाँ तो नहीं है, पर मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पे कि किस तरह से डॉक्यूमेंट्स, स्कीमा टाइप और डॉक्यूमेंट्स में देख लेते हैं, शायद कोई होगा। ये देखिए यहाँ पे इन्होंने कहा नेम और ये स्ट्रिंग, ये एग्जैक्टली हमारा भी सेम है। तो ऐसे ही एग्जैक्टली आपको दिखेगा कि आप डेटा फील्ड ऐसे लिख सकते हो, यूज़र नेम और स्ट्रिंग। तो इसी तरह से अगर आपको और भी चाहिए तो ये ईमेल हो गया, इसको मैं एज ए स्ट्रिंग रखना चाहता हूँ तो ये स्ट्रिंग रख दीजिए। अगर आपका कोई है इज़ एक्टिव, कुछ इस तरह का कि ईमेल पे क्लिक करो, पासवर्ड, उसके बाद ही आपका अकाउंट एक्टिवेट करूँगा, तो इसके अंदर आप लिख सकते हो कि मुझे ये वाला फील्ड चाहिए बूलियन, तो ये लीजिए बूलियन, कॉमा लगाना भूल गया वहाँ पे, तो ये लीजिए। तो ये आपका एग्जैक्टली सेम स्ट्रक्चर है। इस तरह के आपको कई डेटाबेस स्ट्रक्चर्स या मॉडल्स दिखेंगे। ये भी एग्जैक्टली परफेक्ट Code है, इसमें कोई इशू नहीं है। लेकिन क्योंकि आप चाय और Code पे आए तो मैं इसका एक आपको और प्रोफेशनल अप्रोच बताता हूँ, जो कि ज़्यादातर बड़े बिग प्रोजेक्ट्स में यूज़ होता है। है वो भी सेम है। जैसे हम बोल रहे थे कि यूज़र नेम लिखने के बाद आप क्या करिए, सीधा स्ट्रिंग लिख दीजिए। उसको स्ट्रिंग लिखने के बजाय आप यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट डिफाइन कर सकते हैं। अब जैसे ही आप ऑब्जेक्ट डिफाइन करते हैं तो आप यहाँ पे mongoose की सुपर पावर को कॉल करते हैं। अब आप बहुत कुछ डिफाइन कर सकते हैं। क्या-क्या डिफाइन कर सकते हैं? ये जो ऑब्जेक्ट है ना, इसकी प्रॉपर्टीज पढ़ना ही mongoose के डॉक्यूमेंटेशन पढ़ना है। तो सबसे पहले उसका आप टाइप डिफाइन करते हैं हमेशा। तो टाइप क्या हुआ, स्ट्रिंग। अभी पहले मैं क्या कर रहा था, डायरेक्टली स्ट्रिंग लिख रहा था, तो ऑटोमेटिकली फर्स्ट प्रॉपर्टी वहां पे बन रही थी स्ट्रिंग। लेकिन अब मैं क्या बोल सकता हूं कि यहाँ पे रिक्वायर्ड भी बोल सकता हूं कि ट्रू। रिक्वायर्ड ट्रू बोलते क्या हुआ, ये फील्ड होना ही चाहिए। अब ऑटोमेटिकली mongoose ये ध्यान रखेगा कि अगर आपने कंट्रोलर में चेक नहीं करा है डेटाबेस में, तब भी मैं यहाँ चेक करूंगा कि ये फील्ड तो होना ही चाहिए, इस फील्ड के बगैर डेटा सेव ही नहीं करूंगा मैं। उसके बाद आप चाहे तो आपको सपोज करिए आप कोई Instagram क्लोन बना रहे हैं या कुछ बना रहे हैं, तो वहाँ पे यूनिक यूज़र नेम का भी कॉन्सेप्ट होता है। तो आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पे आगे लिखना है आ, सिर्फ यूनिक और ट्रू। तो देखा, हम सिर्फ इंजॉय करते हुए कितने फील्ड, अभी ये फील्ड में अगर आपको mongoose के डॉक्यूमेंटेशन में जाके पढ़ाता ना तो काफ़ी डिफिकल्ट हो जाता पढ़ना। इसीलिए हर वीडियो से पहले बहुत तैयारी की जाती है, यही वो तैयारी है।
तो अब देखिए, अब आपको कनेक्ट हो पा रहा है कि अच्छा Instagram या ट्विटर पे जो यूनिक यूज़र नेम होते हैं वो इतना भी बड़ा कॉन्सेप्ट नहीं है, यहाँ पे बस आके यूनिक लिखना है और काम हो जाता है। अच्छा, इतना ही नहीं, आप चाहते हैं कि सारे यूज़र नेम लोअर केस होने चाहिए, तो आप सीधा जाके यहाँ पे उसको बोल सकते हैं लोअर केस और ये ट्रू। अच्छा, और कितनी प्रॉपर्टीज़ हैं और कितने फील्ड्स हो सकते हैं, ये बहुत सारे हो सकते हैं। और इनको कैसे कैसे यूज़ करना है, हाँ इसी के लिए ये सीरीज़ है। आप चाहें तो डॉक्यूमेंटेशन में जाके खुद भी पढ़ सकते हैं, बट मेरा ये मानना है कि आप सीरीज़ देखते रहिए, इनमें से ऑलमोस्ट जितने मोस्टली यूज्ड चीज़ें हैं इस ऑब्जेक्ट के अंदर वो मैं आपको इवेंचुअली डिस्कस करता जाऊंगा, और मोस्टली मैंने 80-90% कवर भी कर दिए, इससे ज़्यादा आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ठीक है, तो एक फील्ड तो हम यहाँ पे बनाना सीख गए। अब एक ही फील्ड थोड़ा ना स्टोर करना है यूज़र नेम, और भी तो स्टोर करना है। तो चलिए अब इसकी प्रैक्टिस करते हैं दोबारा से। तो आप कॉमा करिए, नेक्स्ट फील्ड क्या स्टोर करेंगे, ईमेल स्टोर करना चाहता हूँ मैं इस यूज़र का। तो वापस से अब चाहे तो आप यहाँ पे स्ट्रिंग लिख के काम चला लीजिए, अगर कुछ ज़्यादा नहीं है तो ठीक है स्ट्रिंग, और नेक्स्ट पे मूव कर जाइए पासवर्ड पे यहाँ पे। पर अगर आपको और लिखना है कि नहीं यार मैं इसमें यहीं पे और भी मेरे मॉडल्स, वैलिडेशंस वगैरह और ऐड करना चाहता हूँ, क्योंकि अगर आप देखेंगे mongoose की जो मेन हेडलाइन है ना, उसमें वो यही चीज़ बोलते हैं कि हमारा काम क्या है, आ, यहाँ पे let's face it, writing MongoDB validation, casting, business logic, boilerplate is a drag. तो ये जो वैलिडेशन वाला काम है यही हम यहाँ पे सीख रहे हैं अभी। तो अब हो गया नेक्स्ट फील्ड हमारा ईमेल। तो ये लीजिए ईमेल का भी एक ऑब्जेक्ट बना दिया हमने। ओके जी, अब क्या है, सबसे पहली चीज़ हमेशा याद रखिए टाइप ही लिखना होता है। तो ईमेल कैसे स्टोर करेंगे, टाइप में, नंबर में, कैसे, स्ट्रिंग में स्टोर करेंगे, ऑब्वियसली बात है। ईमेल रिक्वायर्ड होना चाहिए जी, तो हम यहाँ पे बोल देते हैं रिक्वायर्ड और इसको बोल देते हैं ट्रू। ये लीजिए रिक्वायर्ड हो गया ट्रू। और इसके बाद क्या क्या चाहिए और आपको बताइए, यूनिक होना चाहिए, बिल्कुल होना चाहिए जी, ईमेल भी यूनिक होना ही चाहिए। वैसे तो हम भी ध्यान रखेंगे बट फिर भी यहाँ पे भी लिखना ही चाहिए। तो ये हो गया हमारा यूनिक। और क्या होना चाहिए, लोअर केस, सारे ईमेल लोअर केस में होना एक अच्छी प्रैक्टिस है, लोअर केस, और ये हो गया हमारा ट्रू। तो देखा कितनी आसानी से ये फील्ड हमने बना दिया। अच्छा, एक और फील्ड हम यहाँ पे लिखते हैं, जो लिखेंगे हम पासवर्ड फील्ड। तो कॉमा करके और पासवर्ड भी लिख लेते हैं, पासवर्ड। अब पासवर्ड को आप चाहें तो डायरेक्टली यहाँ पे स्ट्रिंग लिख सकते हैं, लेकिन क्योंकि हम अच्छी प्रैक्टिसेस फॉलो कर रहे हैं, अच्छी तो नहीं मतलब मुझे और डिटेल चाहिए होता है, तो मैं पासवर्ड का भी ऑब्जेक्ट से ही डिफाइन करूंगा। सबसे पहला टाइप, ऑब्वियस सी बात है, टाइप हो गया स्ट्रिंग, ये लीजिए स्ट्रिंग हो गया। और क्या चाहिए, वैसे तो आप चाहें तो एक भी लिख के छोड़ सकते हैं, ये भी ठीक है। और मैं क्या चाहता हूँ, ये भी रिक्वायर्ड होना चाहिए। तो अभी मैं जितनी फील्ड डिफाइन करी है वो रिक्वायर्ड है सब। ये लीजिए रिक्वायर्ड, और यहाँ पे लिख दिया ट्रू। ओके जी। अच्छा, एक और चीज़ है, रिक्वायर्ड फील्ड जो है ना, अगर आप डॉक्यूमेंटेशन पढ़ोगे तो आपको बड़े इंटरेस्टिंग चीज़ें मिलेगी। तो यहाँ पे आते हैं, डॉक्यूमेंटेशन पढ़ते हैं, और मुझे पढ़ना है इसका वैलिडेशन। तो वैलिडेशन पे आता हूँ।
और यहाँ पे देखते हैं वैलिडेशन और कैसे लिख सकते हैं। तो बिल्ट इन वैलिडेटर्स भी हैं यहाँ पे और कस्टम एरर मैसेजेस भी हैं, इसको भी पढ़ लेते हैं। तो देखिए ये क्या बोल रहा है कि आप क्या कर सकते हो कि आपको कभी भी ऐसा लगे ना कि कोई चीज़ मिन मैक्स आपको लिखनी है या फिर आपको लिखनी है, तो आप एरे भी पास कर सकते हो। उस एरे के अंदर आप मिनिमम नंबर पास कर सकते हो और एक कस्टम मैसेजेस भी पास कर सकते हो कि अगर वो फील्ड नहीं मिला तो क्या मैसेजेस पास करना है। तो ये बड़ी अच्छी चीज़ है, मुझे backend में कम आपको देखना पड़ेगा। तो इसी तरह से देखिए मैं यहाँ पे और चीज़ कर सकता हूँ, यूनिक ये सब जो भी है, तो मैं कस्टम वैलिडेटर्स भी पास कर सकता हूँ। इन पे हम आगे जाके और डिस्कस करेंगे और चर्चा करेंगे, बट ऐसा हो सकता है कि जैसे रिक्वायर्ड फील्ड है ना, ये भी अपने आप में एक एरे एक्सेप्ट करता है और यहाँ पे आप लिख सकते हो कि ट्रू, और अगर ये ट्रू ना हो तो मेरा एक कस्टम मैसेजेस भी पास कर दो कि password must be password is required. तो इस तरह से मैं कस्टम मैसेजेस भी दे सकता हूँ। इसी वजह से लोग mongoose यूज़ करते हैं, क्योंकि इतनी सारी out of the field powers आपके पास नहीं होती है मोंगोडीबी में डायरेक्टली। वहाँ आपको बहुत कुछ कुछ कस्टमली खुद डिफाइन करना पड़ता है। अभी हम जाते हैं बैक पे, हमारे बेसिक पे। अभी हम सिर्फ ट्रू लिख देते हैं यहाँ पे, क्योंकि इन सब के बारे में और आगे जाके फ्यूचर में हम चर्चा करेंगे। अच्छा, ये तो सब हो गया यूज़र का, लेकिन मैं चाहता हूँ यार जब भी मेरे पास एक यूज़र रजिस्टर हो रहा है ना, तो मैं और भी चीज़ें वहाँ पे स्टोर करना चाहता हूँ कि यूज़र कब आया, कब मॉडिफाई हुआ, ये सारी चीज़ें। अब ये चीज़ें ना इतनी ज़्यादा कॉमन है कि मोंगोडीबी आपको ये सारी चीज़ें स्टोर करने के बहुत सारे तरीके देता है। इनमें से एक तरीका है कि आप किस तरह से अपने टाइम स्टैम्प्स को आप होल्ड कर सकते हो। आप देखोगे तो एक ईजी तरीका है, आ, मैं यहाँ पे सर्च कर लेते हैं हम यहाँ पे, इस पर ज़्यादा ईजी रहेगा, टाइम स्टैम्प। तो टाइम स्टैम्प, ये रही हमारी टाइम स्टैम्प की एपीआई, mongoose टाइम स्टैम्प, यहाँ पे पढ़ लेते हैं। तो mongoose आपको क्या कहता है, ये दो फील्ड देता है आपको, created at and updated at. तो ये इतनी कॉमन चीज़ है ना डेटाबेस के अंदर या backend के काम करते टाइम कि ऑलमोस्ट हर जो मॉडल आप डिफाइन करोगे, user, to do, sub to do, hospital management, तो उस सब में आप ये चीज़ें तो रखोगे कि ये जो एंट्री है, ये डॉक्यूमेंट के अंदर ये जो फील्ड मैं ऐड कर रहा हूँ इस यूज़र का या इस, इस टू do का, वो कब वो क्रिएट हुआ था और कब वो लास्ट अपडेट हुआ था। ये बड़े ही कॉमन चीज़ें हैं। तो इन्हीं कॉमन चीज़ों के लिए मोंगोडीबी क्या करता है कि जब आपका ये स्कीमा डिफाइन हो जाए ना, तो उसके बाद एक और ऑब्जेक्ट मुझे पास कर दो यहाँ पे जिसका है टाइम स्टैम्प ट्रू, तो मैं ऑटोमेटिकली दो फील्ड ऐड कर दूंगा, क्रिएटेड एट, अपडेटेड एट। तो देखिए जितना आप डॉक्यूमेंटेशन पढ़ेंगे, जितना आप इस तरह से एक्सपीरियंस के साथ सीखेंगे, उतना आपको, तो ये बड़ी कॉमन चीज़ है, तो इसलिए इसको हम ऐड कर ही देते हैं। अब इसको ऐड करना बहुत इंपॉर्टेंट है, कैसे ऐड करना ये भी। तो देखिए मोंगोडीबी के, mongoose की जो डॉक्यूमेंटेशन है वो कहता है कि इसको आप जब आपके पास पूरा स्कीमा डिफाइन हो जाए तब मुझे एक सेकेंडरी ऑब्जेक्ट पास कर देना। तो फर्स्ट ऑब्जेक्ट तो आपका जो जो फील्ड्स हैं वो है, सेकंड जो ऑब्जेक्ट आप पास करते हो उसके अंदर आपको लिखना पड़ता है यहाँ पे टाइम स्टैम्प। तो यहाँ पे टाइम स्टैम्प एस है एंड में, याद रखिएगा, सबसे कॉमन मिस्टेक है टाइम स्टैम्प नहीं, टाइम स्टैम्प्स हैं, क्रिएटेड एट अपडेटेड एट दो हैं, तो टाइम स्टैम्प्स। और कुछ नहीं करना है, बस इसके बाद आपको बोल देना है ट्रू, हो गया आपका काम, बस दैट्स इट, इतना सही काम है। तो देखा, ये पहला जो हमारा ऑब्जेक्ट है वो तो डिफाइन करता है क्या क्या डेटा आप लोगे, और दूसरा जो फील्ड है वो डिफाइन करता है कि आप क्या क्या टाइम स्टैम्प्स ले रहे हो। तो देखा, डिफाइन हो गया। तो देखिए, बातों ही बातों में कुछ करना हमें पड़ा नहीं, हमने mongoose के कितने सारे फीचर्स भी पढ़ लिए और साथ ही साथ हमने ये भी पढ़ लिया कि किस तरह से ईजिली एक हमने मॉडल बना लिया। देखा, तो डेटा मॉडलिंग इतना भी डिफिकल्ट नहीं है जितना लोग बोलते हैं। ओके, और ऐसे ही करते करते हम जैसे जैसे और मॉडल्स बनाएंगे ना, तो आपको मैं और ऐसे ऐसे फील्ड्स के साथ, इन सब के साथ इंट्रोड्यूस करता जाऊंगा। तो चलें आगे। आ, ये कहानी तो हो गई हमारी कंप्लीट। हाँ जी, बस इतना ही है <laughs> और कुछ भी नहीं है, लिटरली इतना ही है, यही है मॉडल बनाना। अब यहाँ पे एक फील्ड हो, दो फील्ड हो, 200 फील्ड हो, ये तो कॉमन सी बात है, कितनी भी फील्ड हो सकती है। तो हमारा टू डू के लिए एक ये यूज़र स्कीमा तो हो गया सेव और ये हो गया हमारा काम। लेकिन अब क्या है, दूसरा जो मेरे पास है वो है टू डू मॉडल। हमने टू डू कार्ड बनाया और उसके अंदर सब टू डू कार्ड बनाएंगे। तो चलिए जी, अब टू डू स्कीमा भी बना लेते हैं। तो ये टू डू मॉडल के अंदर जाते हैं। हाँ, काफ़ी प्रैक्टिस होगी हमारी इस तरह से। तो सबसे पहला काम क्या करते हैं बताइए, आपको ही बताना है, मुझे थोड़ी बताना है। तो हमने क्या करा, सबसे पहले mongoose को इंपोर्ट करा कि ये लीजिए हमारे पास mongoose कहाँ से आएगा, mongoose से ही आएगा। दूसरी चीज़ क्या करते हैं, ये लीजिए to do to do schema lower case में ले लेते हैं, ज़्यादा ठीक रहेगा। To do schema, to do schema कैसे बनेगा, न्यू mongoose ही बनाने देगा और तो कौन, mongoose डॉट स्कीमा। स्कीमा एक मेथड है जो कि एक्सेप्ट करता है एक ऑब्जेक्ट। ऑब्वियस सी बात है, टाइम स्टैम्प्स वगैरह मैं लेने ही वाला हूँ, तो क्यों ना यहीं पे कॉमा लगा के पुरानी नॉलेज से टाइम स्टैम्प यहाँ पे ऐड कर दूँ, टाइम स्टैम्प, और इसको बोल दूँ ट्रू। पकड़ ली ना गलती? हाँ, क्योंकि आपको पता है क्यों आता है एस, क्योंकि क्रिएटेड एट अपडेटेड एट है, तो आपने पकड़ लिया यहाँ पे, ठीक है, हो गया काम। और लास्ट में क्या करना है, इसको एक्सपोर्ट करना है। तो एक्सपोर्ट कैसे करो, अब एक्सपोर्ट आपके ऊपर है कि आप क्या करना चाहते हो। तो मैं करना चाहता हूँ एक्सपोर्ट कॉन्स्ट टू डू, और कैसे एक्सपोर्ट करूँगा, mongoose ही तो एक्सपोर्ट कराएगा। mongoose डॉट मॉडल, मॉडल आपसे दो सवाल पूछता है। हाँ जी बताइए, इसका नाम क्या रखना है अपने जो डेटाबेस है मोंगो डीबी, उसमें क्या नाम रखें बताइए, और किसके बेसिस पे उस स्कीमा बनाऊँ। दो क्वेश्चन है बस ज़रा ज़रा से। इसका नाम रख दो, एक काम करो टू डू, और इसको बेस कर दो अपने टू डू स्कीमा पे, बस हो गया, बन गया अपना मॉडल, कोई दिक्कत है ही नहीं। क्विक क्वेश्चन, ये डेटाबेस में जब मोंगो डीबी में स्टोर होगा इसका नाम क्या होगा बताइए कमेंट सेक्शन में। इसका नाम होगा, हाँ जी काफ़ी लोगों ने सही कमेंट करा है, उम्मीद है, उम्मीद तो है।
तो इसका जो नाम होगा वो होगा टू डूज, ऑल लोअर केस और कैपिटल में, सॉरी कैपिटल में नहीं, लोअर केस में। <laughs> चलिए अब क्या करते हैं हम, यहाँ पे इतना तो हमारे पास बन गया है, इसके अंदर आके और चीज़ें हम देखेंगे, लेकिन अभी हम इसको सेव कर लेते हैं इतना काम। अभी हम चलते हैं हमारे सब टू डूज़ के अंदर, क्योंकि सब टू डूज़ पे जाना हमारा थोड़ा सा ज़रूरी है, क्योंकि कुछ नई चीज़ हम सीखेंगे वहाँ पे। इस पर भी आएंगे वापस से एक मिनट में, पर पहले सबसे पहले सब टू डूज़ पे आते हैं हम हमारे। तो ये हमारे सब टू डूज़, अच्छा सब टू डूज़ में था क्या मैं, ये टू डू है, ओ मैंने यूज़र का सारा Code सब टू डू में लिख दिया, कोई नहीं, यहाँ से उठाते हैं, कट करते हैं और यूज़र के अंदर डाल देते हैं इसको। हाँ जी, समझाते समझाते हो गई गड़बड़, क्या कर सकते हैं। <laughs> तो ये हो गया हमारा यूज़र स्कीमा, टू डू वाला सही है एकदम, और यहाँ पे हमारा सब टू डू एक बार और लिख लेते हैं ताकि प्रैक्टिस हो जाए हमारी सब टू डू के लिए भी। तो हम लिखते हैं इम्पोर्ट mongoose फ्रॉम, और ये mongoose ले लिया, ठीक है जी। स्कीमा बनाना एक, तो ठीक है जी, कॉन्स्ट क्या नाम दे इसको, सब टू डू स्कीमा। और कैसे बनेगा ये, न्यू कीवर्ड तो यूज़ करना ही करना है, javascript से हमें पता है न्यू कीवर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है। mongoose, और उसके बाद हमें दे दिया ये स्कीमा। स्कीमा एक मेथड है जो कि क्या एक्सपेक्ट करता है, एक ऑब्जेक्ट एक्सपेक्ट करता है। अगर आपको टाइम स्टैम्प्स भी चाहिए तो यहीं की यहीं निपटा दो उसको, टाइम स्टैम्प्स, और ये लीजिए इसको कर दिया ट्रू, तो ये इसके साथ बाद में करेंगे अब। और एक्सपोर्ट भी कर दो, कॉन्स्ट, कॉन्स्ट नहीं पहले एक्सपोर्ट, <laughs> एक्सपोर्ट कॉन्स्ट, और इसको बोल देते हैं sub to do, sub to do, ठीक है, सब टू डू चलेगा। और कैसे एक्सपोर्ट करें, mongoose ही हेल्प करेगा, तो mongoose डॉट मॉडल, और मॉडल दो क्वेश्चन आपसे पूछता है कि भाई नाम क्या रखना है इसका, तो इसका नाम रख दो सब टू डू, और किस पे बेस रखूँ इस स्कीमा को, तो सब टू डू स्कीमा पे बेस रख दो, ठीक है जी। अब हमारा ये काम तो हो गया, लेकिन अब क्या है कि मैं किस तरह से इस डेटा को ऑर्गेनाइज करना चाहता हूँ, स्ट्रक्चर करना चाहता हूँ, उस पर भी हमें थोड़ी सी चर्चा करनी पड़ेगी। क्योंकि अब जो हमारे पास में एक मुद्दा आ रहा है, मेन मुद्दा आ रहा है कि हमारा जो टू डू है ना, उसके अंदर कई सब टू डूज आएंगे। तो हमने अभी तक इन डॉक्यूमेंट्स को बनाना सीखा है, लेकिन इन डॉक्यूमेंट्स को आपस में रिलेट करना नहीं सीखा है। मोंगोडीबी के अंदर जो डेटाबेस या इन मॉडल्स का रिलेशन होता है ना, ये आपके माईसीक्वल जैसा नहीं होता है। माईसीक्वल में तो many to many, one to many, वो सब नहीं होता है। यहाँ पे थोड़ा सा अलग होता है, ईजी भी होता है। तो चलिए इसके बारे में हम सबसे पहले अब आते हैं हमारे टू डू डॉट मॉडल में। सब टू डू में नहीं है, टू डू मॉडल के अंदर। तो टू डू मॉडल के अंदर क्या क्या हम यहाँ पे रखना चाह रहे हैं और क्या क्या करना चाह रहे हैं, ठीक है। तो एक एक करके लेते हैं। यहाँ पे आते हैं हम हमारे स्कीमा में और करते हैं कि देखिए क्या क्या स्टोर करना चाहते हो। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे कंटेंट स्टोर करना चाहता हूँ। ये मेरा टू डू है, इसको मैं कंटेंट बोलूँगा, ठीक है। अब कंटेंट क्या होगा, कंटेंट के अंदर एक ऑब्जेक्ट है, ऑब्वियस सी बात है। टाइप होता है सबसे पहले तो, ये अभी हमने देखा था, ये लीजिए स्ट्रिंग हो गया है। रिक्वायर्ड है क्या? हाँ जी, टाइटल तो चाहिएगा ही ना, तो रिक्वायर्ड इसको बोल देते हैं।
कि रिक्वायर्ड ट्रू है। तो पहला फील्ड तो मेरा ये हो गया कि जब भी एक मेजर टू डू का बॉक्स बनेगा, क्योंकि उसके अंदर सब टू डूज आने वाले हैं, तो उसका नाम होना चाहिए एक, जिम, यूट्यूब, कुछ ना कुछ नाम। आपको लगता है कि उसके अंदर आ, कलर होने चाहिए, नहीं होने चाहिए, वो सब आप देख लीजिए। अच्छा, मैं चाहता हूँ कि इसके अंदर एक कंप्लीट वाला टैग भी हम लगाएं, ताकि अगर हम ऐसा लॉजिक लिख देंगे बाद में कि सारे टू डूज अगर मार्क हो गए हैं तो ये ऑटोमेटिकली चेक मार्क हो जाए। लिख सकते हैं ऐसा लॉजिक? हाँ जी, लिख सकते हैं। तो एक और फील्ड अगर ऐड करना है तो कर सकते हैं क्या? हाँ जी, बिल्कुल कर सकते हैं, कोई दिक्कत ही नहीं है। तो हम यहाँ पे डेटा के बारे में सिर्फ डिस्कस कर रहे हैं, तो इसको बोल देते हैं कंप्लीट, और कंप्लीट भी एक ऑब्जेक्ट है। ये टाइप क्या होगा इसका? टाइप होगा इसका बुलियन। ट्रू फॉल्स ऑब्वियसली बात है। हम इसको डिफ़ॉल्ट वैल्यू भी दे सकते हैं कि डिफ़ॉल्ट क्या होना चाहिए। अब डिफ़ॉल्ट जो फील्ड है ना, सबके साथ लग सकता है, आपके कंटेंट के साथ भी लग सकता है। यहाँ पे डिफ़ॉल्ट मेक सेंस क्योंकि बाय डिफ़ॉल्ट फॉल्स होनी चाहिए वैल्यू, तो मैंने डिफ़ॉल्ट एंट्री भी कर दी। उसके अलावा मैंने टाइम स्टैम्प तो यहाँ पे लिया है, लेकिन मैं एक और एंट्री करना चाहता हूँ कि ये जो मेजर टू डू है ना, हो सकता है मेरी एप्लीकेशन काफ़ी यूज़र्स यूज़ कर रहे हो, तो किसने आके बनाया है वो भी तो मुझे रखना पड़ेगा हिसाब। तो यहाँ पे मैं एक और एंट्री करना चाहता हूँ जिसका नाम है मेरे पास क्रिएटेड बाय, ठीक है। अब क्रिएटेड बाय के अंदर ऑब्वियसली बात है, मैं यहाँ पे जाके टाइप स्ट्रिंग तो नहीं डाल सकता, टाइप ईमेल भी नहीं डाल सकता, क्योंकि इसका रिलेशन होना चाहिए हमारे यूज़र के साथ में। तो जब आपको कोई इस तरह से डेटाबेस यहाँ पे है, मॉडल आपने कर रखा है और इसके साथ आपको उसका रिलेशन चाहिए, तब कैसे करते हैं? तब आपको दो चीज़ों का ध्यान रखना है सिर्फ। एक कि आपका एक स्पेशल टाइप है ये, दूसरा रेफरेंस। रेफरेंस से मेरा मतलब है यूज़र का रेफरेंस दे रहे हो कि सब टू डू का रेफरेंस दे रहे हो, बताना पड़ेगा ना उसको। तो यहाँ पे क्रिएटेड बाय के अंदर मैं क्या कह रहा हूँ कि मैं स्टोर करूंगा इसके अंदर, पहली बात तो टाइप स्टोर करूंगा, ठीक है। अब टाइप कैसे लिखते हैं? टाइप लिखने का एक तरीका है। आप क्या बोलते हो, सबसे पहले mongoose, mongoose से लेते हो आप स्कीमा, और स्कीमा के अंदर लेते हो टाइप्स। हाँ जी, ये ऐसे ही लिखना होता है। और उसके बाद लास्ट में आप लिखते हो ऑब्जेक्ट आईडी। ये इसी तरह से लिखा जाता है, आई कैपिटल होता है, ये एक स्पेशल टाइप है। जैसे स्ट्रिंग एक टाइप है, बुलियन एक टाइप है, ये एक टाइप है। जैसे ही mongoose को ये टाइप दिखता है, इसका मतलब है कि अब आप मुझे कोई ना कोई रेफरेंस देने वाले हो, या तो यूज़र का या सब टू do का, किसी ना किसी और मॉडल का आप रेफरेंस देने वाले हो। तो जैसे ही आप ये लिखो, नेक्स्ट लाइन के अंदर हमें लिखना कंपलसरी होता है कि आप रेफरेंस दो। अब रेफरेंस क्या है, मेरे पास यूज़र है। अब ये जो यूज़र है ना, याद रखिएगा, ये जो रेफरेंस आप दे रहे हो हमेशा और हमेशा ये यही वाला नाम होता है। जब आप मॉडल क्रिएट करते हो तो ये वाला नाम हम यहाँ पे रेफरेंस के लिए दे रहे हैं, ठीक है। तो यही वाला नाम है, यही दीजिएगा हमेशा। वैसे तो हम कोशिश करते हैं स्टैंडर्ड प्रैक्टिस में कि ये वाला नाम और ये वाला नाम एग्जैक्टली सेम हो, बट फिर भी अगर आपको कोई कंफ्यूजन लगे कभी तो मॉडल के अंदर जो आपने नाम दिया है वही नाम हम हमेशा यहाँ पे देते हैं। तो देखा, इतना भी कोई डिफिकल्ट नहीं था।
ठीक है, एक रेफरेंस तो आपने दे दिया कि ये वाला जो फील्ड है ये किसने बनाया, ये अब मुझे पता है। अच्छा, अब एक और फील्ड मैं यहाँ पे देना चाहता हूँ जिसका नाम है सब टू डूज, क्योंकि एक बड़े बॉक्स के अंदर ही तो सब टू डूज रहेंगे, तो वो कैसे रहेंगे, एरेज के अंदर रहेंगे। हाँ जी, तो वो कैसे डिफाइन करते हैं वो भी सीख लेते हैं, वो भी कोई इतना डिफिकल्ट नहीं है। अब मैंने बोला कि मुझे सब टू डूज भी इसके अंदर होल्ड करने हैं। सब टू डूज इसका टाइप डिफाइन करना चाह रहे हैं, तो सबसे ईजी अगर एरे हो तो सीधा ही स्क्वायर ब्रैकेट्स लगा दो, ये लो जी हो गए आपके एरे। ठीक है, हाँ यहाँ पे आप टाइप लिख के भी एरे लिख सकते हो, लेकिन सबसे ईजी कॉमन प्रैक्टिस आपको यही दिखेगी, प्रोफेशनल Code में भी यही दिखेगी। ये लिखा हमने, ओके। अब इस एरे के अंदर आएगा क्या, अब इस एरे के अंदर आएगा ऑब्जेक्ट्स। ठीक है, ऑब्जेक्ट ही तो स्टोर कर रहे हैं, एरे के अंदर मल्टीपल ऑब्जेक्ट्स हैं। अब हमें डिफाइन करना पड़ेगा कि एरे है, ऑब्जेक्ट है, ठीक है, लेकिन हर एक ऑब्जेक्ट कैसा दिखेगा उसकी मॉडलिंग भी तो करनी पड़ेगी। ऐसा थोड़ा ना कि इस ऑब्जेक्ट के अंदर हज़ार चीज़ें स्टोर कर सकते हो, हर एक ऑब्जेक्ट का भी तो स्ट्रक्चर होना चाहिए कि एरे के अंदर ये ऑब्जेक्ट इसी तरह से दिखाई देता है हमेशा। तो यहाँ पे आके आप इस ऑब्जेक्ट के अंदर आके आप डिफाइन कर दो कि ये क्या है, कैसा दिखेगा। अगर आपको लगता है ये सिर्फ स्ट्रिंग है तो आके कुछ नहीं, यहाँ पे टाइप लिख के और एक स्ट्रिंग लिख दो, बस काम हो जाता है। लेकिन हमारा ये वाला जो ऑब्जेक्ट है थोड़ा सा ट्रिकी है, क्योंकि इसके अंदर क्या आएगा, एक दूसरे मॉडल का रेफरेंस। दूसरे मॉडल का रेफरेंस जस्ट अभी सीख लिया है ऊपर हमने, तो उसी तरह से हम काम करेंगे। तो क्या करो, सबसे पहले दो चीज़ें देनी पड़ती है, टाइप और रेफरेंस। दे दो जी फटाफट, इसमें क्या है, टाइप कैसे देते हैं, टाइप ही करना इसको, क्योंकि अभी प्रैक्टिस नहीं है आपकी, तो टाइप ही करना, कॉपी पेस्ट मत करना। तो सबसे पहले लेके आओ जी अपने mongoose को और उससे पूछो एक स्कीमा दो भाई, और स्कीमा में एक स्पेशल टाइप चाहिए मुझे, टाइप्स एस ध्यान रखिएगा। तो कौन सा टाइप चाहिए, ऑब्जेक्ट आईडी। इनके बारे में और चर्चा करेंगे हमें कि ये mongoose क्या होता है, बीसन, जेसन, इन पर और चर्चा करेंगे। अभी हम यहाँ पर रहते हैं प्रैक्टिकल अप्रोच में। और फिर नेक्स्ट लाइन पे तो रेफ देना ही पड़ता है हमेशा, ये तो कंपलसरी है। अब रेफरेंस किसका देना है मुझे, रेफरेंस आपको देना है जो भी आपने यहाँ डिफाइन करा है। मैंने यहाँ पे सब टू डू डिफाइन करा है, तो मैं इसको कॉपी कर रहा हूँ। कॉपी इसलिए कर रहा हूँ ताकि आपको याद रहे कि हाँ हम यहाँ से ये वैल्यू लेके आ रहे हैं। ओके, ये हो गया हमारा काम। अब हमने एक एरे डिफाइन कर दिया जिसके अंदर हमारे पास बहुत सारे सब टू डूज रहेंगे। ठीक है जी, तो ये हमारा हो गया एरे ऑफ सब टू डूज। मैं यहाँ पे कमेंट भी लिख दूँ आपके लिए एक, चलिए, एरे ऑफ सब टू डूज। ठीक है, तो बड़ा ही ईजी था, बेसिक था, इतना भी कोई खास डिफिकल्ट नहीं था, सारा काम हो गया हमारा और हमने इसको एक्सपोर्ट भी कर दिया। तो अब आप एक्चुअली में एक दिमाग के अंदर मॉडल बना पा रहे हो कि चीज़ें किस तरह से चलती है, कैसे होती है और कैसे काम करती है। अब फाइनल नोट पे आते हैं हमारे कि सब तो बना लिया, अब ये सब टू डू भी बना लो। चलिए सब टू डू भी बना लेते हैं। अब आपको पता है कि अब आपको बस ये सोचना है कि क्या-क्या डेटा चाहिए। डेटा पॉइंट एक बार समझ में आ गया ना, उसके बाद तो ये सब तो सिंटैक्स है। देखिए इस बॉयलर प्लेट में कोई Code में चेंज आया क्या? नहीं आया, ये तो हमेशा ऐसे ही रहने वाला है। ये टाइम स्टैम्प भी ऐसे ही रहने वाला है, ये स्कीमा वगैरह सब ऐसे रहने वाला है। यहाँ पे आके हम सिर्फ चर्चा करते हैं बैठ के कि क्या-क्या एंट्रीज अब होनी चाहिए। ठीक है, चलिए और चर्चा करते हैं इस पर। सबसे पहली चीज़ यहाँ क्या होनी चाहिए, कंटेंट होना चाहिए। अब आप इसको कंटेंट बोलिए, टाइटल बोलिए आपके हिसाब से।
मैं चाहता हूँ कि सब टू डू का एक स्ट्रिंग के अंदर टाइटल हो, तो हम आते हैं टाइप और बोल देते हैं उसको स्ट्रिंग रिक्वायर्ड। हाँ जी, होना तो चाहिए, बिना रिक्वायर्ड के क्या ऐड करेंगे हम, तो इसको बोल देते हैं रिक्वायर्ड। ये लीजिए रिक्वायर्ड, और ये बोल दिया ट्रू। ठीक है जी। अब यहाँ पे मुझे चाहिए कि ये वाला जो है इसको मैं चेक मार्क करूँगा कंप्लीट इनकम्प्लीट, यही तो काम करते हैं टू डूज़ में हम। तो दूसरा भी एक फील्ड ले आते हैं, इसको भी हम कंप्लीट बोल सकते हैं। हाँ सेम नाम हो सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, डिफरेंट मॉडल्स हैं, सेम नाम हो सकते हैं। तो टाइप लेके आते हैं, ओह माय बैड, ऑब्जेक्ट लेके आते हैं पहले, और उसके बाद लेके आते हैं अपना टाइप, और टाइप को बोल देते हैं बुलियन। बूलियन, ये लीजिए बूलियन आ गया। अब इसके अंदर डिफ़ॉल्ट भी डालना आपकी मर्जी है, आप चाहे तो डालिए चाहे तो मत डालिए, मैं डाल देता हूँ यहाँ पे डिफ़ॉल्ट फॉल्स। तो ये हो गया हमारा बेसिक। अच्छा अब एक बात बताइए, क्या इसमें भी ट्रैक करना चाहोगे कि ये किसने बनाया है? आपके ऊपर है, टोटली आपके ऊपर है, आप चाहो तो मत करो, मैं कर लेता हूँ ट्रैक। हो सकता है कुछ ऐसी एप्लीकेशन बना रहे हैं जहाँ पे एक के अंदर मल्टीपल यूजर्स आके अपने टू डूज डाल रहे हैं, तो अगर आपको करना है वो ट्रैक तो एक ही मिनट लगेगा ट्रैक करने के लिए अब तो आपको कि ठीक है एक नया फील्ड हम यहाँ पे बना लेते हैं क्रिएटेड बाय, और क्रिएटेड बाय के अंदर क्या करेंगे, क्रिएटेड बाय के अंदर एक ऑब्जेक्ट डाल देते हैं, ये लीजिए ऑब्जेक्ट के अंदर डिफाइन करेंगे। सबसे पहले देते हैं टाइप। टाइप कैसे लेते हैं, mongoose से बोलते हैं कि स्कीमा दो, स्कीमा से मुझे चाहिए टाइप्स एस, ठीक है, और क्या चाहिए ऑब्जेक्ट आईडी। ऑब्जेक्ट आईडी याद रखिएगा ये ऑब्जेक्ट आईडी के अंदर ओ भी कैपिटल है, आई भी कैपिटल है। इन केस मैंने कहीं अगर गलती कर दी हो तो प्लीज़ उसे इग्नोर कर दीजिएगा। ओ भी कैपिटल चाहिए होता है, आई भी कैपिटल चाहिए होता है। स्ट्रक्चर है, मैं नहीं डिफाइन कर रहा, एक बार मैं चेक कर लेता हूँ, वैसे तो नहीं किया, हाँ वैसे तो नहीं किया, बट हाँ ये आपको दोनों लगता है। और क्योंकि टाइप अब आपने इतना स्पेशल डिफाइन करा है, स्ट्रिंग वगैरह नहीं करा है, तो नेक्स्ट लाइन में क्या देना पड़ेगा, हाँ जी लिखना पड़ेगा कमेंट्स में। लिखोगे नहीं तो आप इंगेज नहीं रहोगे लेक्चर्स के अंदर, आपका नुकसान है। अगर थोड़ी सी टाइपिंग करते रहोगे, थोड़ी एक्टिविटीज़ करते रहोगे तो आपको ज़्यादा समझ में आएगा। तो एंगेजमेंट एक्टिविटीज़ आपके लिए इंपॉर्टेंट है। ओके, अब नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट हमें क्या देना पड़ेगा, रेफरेंस। रेफरेंस के अंदर मॉडल का नाम दे दीजिए जो भी आपने डिफाइन करा है, यूज़र, तो हमने दे दिया, कॉमा लगाना भूल गए बस, ये लीजिए। तो अच्छी प्रैक्टिस हो गई एक टू डू से, सिर्फ सिर्फ एक टू डू से कितनी अच्छी प्रैक्टिस हो गई हमारे पास में कि किस तरह से मॉडल्स और ये सब हमें डिफाइन करे जाते हैं और किस तरह से वैल्यूज़ डिफाइन करी जाती है। थोड़ी और प्रैक्टिस चाहिए? हाँ जी मुझे पता है आपको थोड़ी और प्रैक्टिस चाहिए, तो थोड़ा सा एक पाँच मिनट का मैं वाटर ब्रेक ले लेता हूँ और आपका वीडियो हम इसी यहीं से कंटिन्यू करेंगे। ओके, तो मैंने सोचा कि ब्रेक लेने की बजाय, कंटिन्यू करने की बजाय हम क्या करते हैं आ, कि ये वाला तो आपको पूरा का पूरा बेसिक समझ में आ चुका है, तो इसको हम यहीं पे करते हैं और इसके बाद नेक्स्ट वीडियो के अंदर मैं आपको थोड़ा सा इसी को कंटिन्यू करेंगे हम और आपको थोड़ा सा और हॉस्पिटल मैनेजमेंट या ई कॉमर्स उनका मॉडलिंग कैसे करते हैं उसको करते हैं, तो थोड़ा सा वीडियो सेपरेट हो जाएगा।
तो काफ़ी और क्लैरिटी हो जाएगी और आपको कोई डाउट क्वेश्चन हो तो वो भी आप डिस्कस कर पाओगे इजीली कि इस वीडियो के इस सेगमेंट में ऑलरेडी एक घंटे का वीडियो हो गया है। तो नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम कंटिन्यू करते हैं। टू डूज आपको समझ में आ गए किस तरह से बेसिक रिलेशंस वगैरह होते हैं। नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम क्या देखेंगे, इसी को ही कंटिन्यू करेंगे, बट हम हमारा ई कॉमर्स का डेटा मॉडलिंग कैसे होता है, हॉस्पिटल मैनेजमेंट का डेटा मॉडलिंग कैसे होता है, ये एक दो हमने और प्रैक्टिस कर लिए। तो उसके बाद आपको लाइब्रेरी का करना है, लाइब्रेरी मैनेजमेंट सिस्टम, या फिर आपको कोई सोसाइटी मैनेजमेंट सिस्टम, एलएमएस, कुछ भी बनाना है तो आपको काफ़ी ईजी प्रोसेस हो जाएगा। ठीक है, तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं और हम प्रैक्टिस करते हैं थोड़ी सी और डेटा मॉडलिंग के ऊपर।